नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं? मैं आपका अपना श्रवण CLC Sikar से। आप दोस्तों इस समय जिला स्तरीय प्रतिभा खोज प्रतियोगिता एग्जाम जो 27 फरवरी को आज आपने 12 से 2 के बीच राजस्थान के 270, 270 परीक्षा केंद्रों पे दी है, 5वीं, छठी, 7वीं, 8वीं, 9वीं, 10वीं, 11वीं, 12वीं। और आप अब उस पेपर का देख रहे हैं वीडियो सॉल्यूशन CLC Sikar के यूट्यूब चैनल प्लेटफॉर्म पे। क्यों सही कह रहा हूं? बोलो, पेपर कैसा रहा? मजा आया? देखो ओएमआर सीट मिली है ना, एक इतना सुंदर सा पेपर आपके पास आया, ऑब्जेक्टिव एग्जाम आपने पहले बार दी। एक बात ध्यान चाहूं बच्चों, गार्जियंस आप भी इसको देख रहे हैं, सुने, ये एग्जाम केवल स्कॉलरशिप का मकसद नहीं होता हमारा। इस एग्जाम का मकसद केवल स्कॉलरशिप नहीं है, केवल एडमिशन नहीं है। इस एग्जाम का मकसद है कि पांचवीं, छठी, सातवीं में ही बच्चे को बता दिया जाए कि ओएमआर सीट क्या होती है, ऑब्जेक्टिव एग्जाम क्या होती है। क्योंकि साहब NEET और JEE या कोई भी एग्जाम देना कॉम्पिटिटिव, करीब करीब एग्जाम्स आजकल कहाँ होती है, ओएमआर पे होती हैं। तो आप सोचो कि एक पांचवी क्लास का बेटा बेटी आज ओएमआर को भर रहा है, हो सकता है उसे गलतियां हो गई होंगी, हो सकता है एग्जाम को ढंग से नहीं दे पाया होगा, फिर भी उसने एक कदम बढ़ाया अपने अच्छे भविष्य की तरफ। तो ये वीडियो सॉल्यूशन आप देख रहे हैं, हर क्लास का अलग अलग वीडियो सॉल्यूशन है, पूरा वीडियो सॉल्यूशन देखें। आपको किसी भी प्रश्न में लगता है कि हमने सॉल्यूशन गलत दे दिया या कि गलत है, तो प्लीज आप अपना नाम, अपनी क्लास, अपना रोल नंबर और क्वेश्चन नंबर लिख के मेरे इस नंबर पे double nine two eight seven three double eight double eight WhatsApp कर दें आप लोग। बोलो हाँ या ना। और 27 तारीख की ही रात को 9 बजे इस पेपर की आंसर शीट भी आपके पास आ जाएगी। इस पेपर की आंसर शीट भी आज 27 फरवरी को ही रात को 9 बजे हमारी साइट पे, साइट कौन सी, D T S E dot C L C Parivar dot in, यानी इस एग्जाम की जो भी हिस्ट्री है वो सारी यहीं रहेगी। अब फिर से एक बार स्लाइड देख लें, D T S E dot C L C Parivar dot in. Okay, exam हो गई, वीडियो सॉल्यूशन देख लिया, डाउट खत्म हो गए, आंसर मिला लिए, नंबर जोड़ लिए। ओके डियर, रिजल्ट कब आएगा? ध्यान आपको, रिजल्ट आएगा 3 मार्च को शाम को 5 बजे। हाँ, वो साइट पे जाओ, देखो आप साइट पे जाओगे, ये रिजल्ट की साइट खुलेगी 3 तारीख को ही 5 बजे। देखो ये रहा, अपना रोल नंबर फीड करो, अपना मोबाइल नंबर फीड करो। अब पुरस्कार कब दिए जाएंगे, लो लिस्ट पड़ी, वैसे आपको पता है आपके पेपर के लास्ट पेज पे देखा होगा ना, ये किस जिले में हम लोग कब आ रहे हैं। बाकी स्लाइड भी देख लो आप हमारी साइड पे। हाँ, Sikar, चूरू, झुंझुनू, अजमेर, राजसमंद की डेट्स हम होली के बाद देंगे, क्योंकि आपको पता 5 मार्च से लेके 16 मार्च तक लगातार मैं फंक्शन कर रहा हूं। हाँ, मैं खुद आ रहा हूं साहब, बिल्कुल बिल्कुल 29 के 29 जिले में खुद कवर करने आऊंगा। नो डाउट लोड रहेगा, भागादौड़ी रहेगी, लेकिन दोस्तों झोंपड़ी में बैठी खोपड़ियों को आगे बढ़ाना, प्रतिभाओं को तलाश कर आगे लेके जाना, मेरे जैसे बहुत से और भी श्रवण गांव में बैठे होंगे, मेरे से बहुत से श्रवण को श्रवण CLC तक के मुकाम पे पहुंचाने का अभियान आखिरी सांस तक रहेगा मेरा। CLC बाई चांस नहीं है साहब। आज के 26 साल पहले जब SIKAR में मैंने कोचिंग स्टार्ट किया था, माफी चाहता हूं गलत शब्द काम ले रहा हूं, अपने आप में कैरियर का सुसाइड केस था ये। आज तो लोग नकल करते हैं यहां, आज तो चलते हुए बाजार में कोई भी अपने ठेला लगा लेता है, लेकिन हमने SIKAR की जमीन पे एक बीज बोया, उस बीज की खुशबू है कि आज हजारों हजारों बेटा बेटी हर साल CLC के माध्यम से मेडिकल में जाता, IT में जाता, एनआईटी में जाता है। CLC ना किसी की होड़ में बनी, ना किसी को तोड़ के बनी। CLC मूल बीज है, एक विचार बीज है जो जमी फोड़ के बनी। और इसीलिए दोस्तों आज 270 गार्जियन सब सोच के देखो, राजस्थान के 29 जिले 270 सेंटर पे एक टाइम एग्जाम, पेपर की क्वालिटी आपके सामने है, अल्टीमेट पेपर, उसका रिजल्ट कब आएगा, आप वीडियो सॉल्यूशन देख रहे हैं, आप की देख रहे हैं, उसके बाद फंक्शन, और हर जिले पर आकर, ऐसा नहीं कि एग्जाम करा ली फिर मैं आओ SIKAR आ जाओ हमारे पुरस्कार लेने, क्यों भाई SIKAR क्यों आओ, SIKAR तो बाद की बात है। आपके जिले पर आकर आपका पुरस्कार वितरण किया जाएगा। डेट और टाइम आप जरूर प्लीज वॉच कर लें। हाँ, पुरस्कार वितरण समारोह में सभी मेरे अपने सादर आमंत्रित हैं। जिन बच्चों ने एग्जाम दी है उनको तो आना ही आना है, अन्य बच्चे भी MOTIVATIONAL सेमिनार भी होगा हमारा वहां, उसको सुनना भी आप आना चाहें तो आप आ सकते हैं। वैसे इस कोरोना के टाइम में मेरे शाम के लाइव सेशन से बहुत से प्रत्यक्ष अप्रत्यक्ष मेरे अपने जुड़े हुए हैं। आपको ध्यान है ना, मैं डेली शाम को साढ़े छह बजे CLC Sikar Facebook page, CLC Sikar YouTube channel और श्रवण CLC मेरे जो पेज है उन सब पे साढ़े छह लाइव आता हूं। आज मुझे बहुत अच्छा लगा। आज लेटेस्ट वीडियो से पहले ही हमारे भरतपुर के दो बहुत ही गांव के सिंपल से किसान भाई आए, उन्होंने कहा चौधरी साहब हम आपका लाइव देखते हैं, तो सिर्फ मेरे आंखों पानी आ गया। उस दिन पता लगा कि दोस्तों हकीकत ये है, भगवान कृष्ण की बात आज बहुत अच्छी लगी कि यदि कर्म को मन से किया जाए तो फल की इच्छा करने की कहीं आवश्यकता नहीं है, फल भगवान अपने आप देता है, तो दे रहा CLC को। ओके, वापस पॉइंट पे आते हैं। ठीक है डियर, तो एग्जाम हो गई, वीडियो सॉल्यूशन देख लिया, की आ गई। 5 मार्च से 16 मार्च तक आपको फंक्शन में आना है। हाँ भाई, फंक्शन में आने के लिए, पुरस्कार के लिए आपको अपने एडमिट कार्ड, प्रवेश पत्र की कॉपी साथ लानी होगी। और एक बात निवेदन करना चाहूंगा, यदि आप फंक्शन में नहीं आ पाए तो फिर पुरस्कार देने के लिए संस्था की व्यवसायिक जिम्मेदारी नहीं है, फ्रेंडली जिम्मेदारी फिर भी हमारी है। हाँ, SIKAR कभी आओगे तो दिया दिया जाएगा। आप सोचो कि उदयपुर फंक्शन था, मैं वापस उदयपुर पुरस्कार देने आऊंगा, संभव नहीं हो सकता। हाँ, SIKAR आने के बाद आप पुरस्कार बाद में ले सकते हैं। मैं बहुत गहरी बात कह रहा हूं। फंक्शन जिस डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर फंक्शन पे आपको पुरस्कार लेना है तो प्लीज खुद आना पड़ेगा, एडमिट कार्ड साथ लाना होगा, और नगद पुरस्कार के लिए आपको अपना आधार कार्ड भी साथ लाना होगा। और इसके अलावा मैं इस वीडियो से सब अपनों से अपील करता हूं, जो जिंदगी में कुछ करना चाहते हैं, जो जितना जानते हैं दोस्तों जो जीना जानते हैं वो काम सिखाती है CLC. CLC जीतना सिखाती है, जीना सिखाती है। ये सुनना देखना है तो आपका अपना श्रवण आपके खुद के जिले में आ रहा है आपसे बात करने के लिए। हर दिन सुबह शाम दोनों टाइम मीटिंग्स, लोड रहेगा पर फिर भी एक जुनून है। फिर किसी झोंपड़ी में बैठी खोपड़ी को IT में भेजना है, फिर किसी सामान्य से परिवार के बच्चे को दिल्ली एम्स भेजना है। साहब सपने बड़े हैं तो काम तो करना ही पड़ेगा ना, सपने बड़े हैं तो जगना ही पड़ेगा ना साहब। कलाम साहब की बात साहब बहुत अच्छी लगती है कि सपने वो नहीं होते सोने के बाद आते हैं, सपने वो होते हैं जो सोने नहीं देते हैं। और इसी सपनों को पूरा करने के लिए हम जिले जिले, गांव गांव, डगर डगर घूम रहे हैं। क्योंकि माफी चाहता हूं उन लोगों के तो बहुत रखवाले हैं जिनके घर में अर्थ भी है और गाइडलाइन भी है। श्रवण और CLC तो उनके सारथी हैं जिनके घर में ये नहीं पता IT medical क्या होती है। अर्थ का भी थोड़ा अभाव है, थोड़ा भाव गाइडलाइन का भी है। वो घबराए नहीं, आपके साथ आपका श्रवण है ना, आपकी CLC है ना। ओके डियर, तो बहुत सारी बातें हैं। फंक्शन में आना है, किस दिन किस जिले में आपका फंक्शन है उस दिन आना है। डेढ़ से दो घंटे आपके साथ रहूंगा, बातें करेंगे। और मेरे सारे अपने, प्लीज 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 निवेदन है आपके भाई का, सारे अपने इस विजयोत्सव में, इसको नाम विजयोत्सव है, पर पुरस्कार वितरण समारोह बोल दो चाहे विजयोत्सव बोल दो, आप सब सादर आमंत्रित। ओके, thank you, जय CLC.
Hello everyone, myself Kavita Rajput, team CLC. Today we will discuss about DTSE paper 2022. तो फर्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है, a particle is moving in a circular path of radius r, the displacement after half a circle would be. यानी हमें देखना है कि डिस्प्लेसमेंट कितना होगा। तो किसी सर्किल में अगर अपन उसके हाफ तक चलते हैं तो हम जानते हैं ये क्या हो जाएगा उसका डिस्प्लेसमेंट, तो ये कितना हो जाएगा, यहाँ तक के डिस्टेंस हम बोलते हैं आर और ये डिस्टेंस हो गई आर। इसका मतलब यहाँ पे जो अपना डिस्प्लेसमेंट है वो कितना हो गया total two R. It mean option third is correct. तो अब हम देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन को। सेकंड नंबर क्वेश्चन देखिए आप, rocket works on which principle, यानी रॉकेट किस प्रिंसिपल पे वर्क करता है। तो हम जानते हैं कि रॉकेट के अंदर मोमेंटम क्या होता है, ऑलवेज कन्वर्ज रहता है, यानी कन्वर्जेशन ऑफ मोमेंटम, यानी संवेग संरक्षण के सिद्धांत पर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम बढ़ते हैं। थर्ड नंबर क्वेश्चन देखिए, the value of quantity G in the law of gravitation. तो हम जानते हैं कि जो जी होता है वो हमेशा क्या होता है, इंडिपेंडेंट होता है। ओके, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, independent of both mass and radius of earth, correct है। अब हम बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है fourth number question, in case of a negative work, the angle between the force and displacement. तो हम जानते हैं कि फोर्स और डिस्प्लेसमेंट की अगर हम बात करें और उसमें ही अगर वर्क को देखें तो वर्क इक्वल्स टू होता है एफ डी कॉस थीटा। तो यहाँ अगर अपन वैल्यू रखते हैं थीटा की 180 तो आंसर क्या आ जाएगा, नेगेटिव में आ जाएगा। इट मीन यहाँ पे फोर्थ ऑप्शन क्या हो गया, बिल्कुल करेक्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, when we change a feeble sound, uh, to loud sound we increase its, we increase its. तो हमें पता है कि जब भी हम किसी क्षीण ध्वनि को प्रबल ध्वनि में परिवर्तित करते हैं तो उसमें हम क्या इंक्रीज करते हैं, तो हम जानते हैं एम्पलीट्यूड को हमें क्या करना पड़ेगा बच्चों, इंक्रीज करना पड़ेगा, तभी वो साउंड जो है वो प्रबल हो पाएगी। तो यहाँ पे बी ऑप्शन क्या हो जाएगा, बिल्कुल करेक्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, in the curve half the wavelength is, यानी वेवलेंथ का हाफ इस कर्व में कौन सा पॉइंट है जो डिनोट करता है। तो देखिए अगर हम बात करें वेवलेंथ की और ये हमारे पास क्या है, एक पूरा कर्व है, तो हाफ हमें देखना है वेवलेंथ का। तो देखिए आपको यहाँ पे ऑप्शंस के अकॉर्डिंग चलना पड़ेगा ए और बी, तो ए और बी हाफ नहीं है वेवलेंथ का। उसके बाद करते हैं हम बात बी और डी की, तो देखिए ये बी पॉइंट हो गया और ये डी पॉइंट हो गया, तो ये क्या है, किसी भी वेवलेंथ का हाफ है। इसका मतलब हमें हमारा आंसर मिल गया यहाँ पे सेकंड, इसका क्या हो जाएगा, बिल्कुल करेक्ट आंसर। देखिए next question, a girl is carrying a school bag of 3 kilogram mass on her back and moves 200 metre on a levelled road, the work done against the gravitational force will be. यानी हमें देखना है कि कोई लड़की अपनी पीठ पर 3 किलोग्राम द्रव्यमान का बैग उठाए किसी समतल सड़क पे, यानी ये मान लो कोई लेवल्ड रोड है और यहाँ पे अगर कोई गर्ल अपना बैग लेके 200 किलोमीटर की दूरी तय करती है तो उसके द्वारा गुरुत्वाकर्षण बल के विरुद्ध किया जाने वाला कार्य क्या होगा। तो हमें पता है कि जो वर्क होता है वो क्या होता है, फोर्स इनटू डिस्प्लेसमेंट होता है। तो अगर हम इसे सोल्व करेंगे तो कोई तो कोई वैल्यू अपने पास आएगी, लेकिन पहले हमें ध्यान रखना है कि अगर ये रोड है और यहाँ पे कोई लड़की है, उसने अपना बैग लटका रखा है, तो ये जो डिस्प्लेसमेंट हो रहा है ये ग्रेविटी के क्या हो रहा है, बिल्कुल परपेंडिकुलर हो रहा है। और जब भी परपेंडिकुलर होता है तो हमें पता है उसका आंसर क्या आता है, जीरो। तो वहां पे वर्क डन अगर परपेंडिकुलर की बात करें तो वर्क डन हमेशा जीरो आएगा। डिस्प्लेसमेंट के बिल्कुल परपेंडिकुलर हो तो वर्क डन क्या हो जाता है बच्चों, जीरो हो जाता है। इट मीन फोर्थ ऑप्शन क्या हो जाएगा, बिल्कुल करेक्ट। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है which one of the following is not the unit of energy, यानी एनर्जी की यूनिट कौन सी नहीं है। तो जनरली हम जानते हैं कि एनर्जी की जो यूनिट होती है वो जूल होती है। चलिए तो हम इससे जूल आंसर निकाल देते हैं। फिर हमारे पास बात आती है सेकंड ऑप्शन की, क्या न्यूटन मीटर। तो देखिए अगर हम वर्क की बात करें तो देखिए हमारे पास वर्क क्या होता है, फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट। तो इससे भी अगर अपन एनर्जी की बात करें तो न्यूटन मीटर यूनिट आती है, तो न्यूटन मीटर भी क्या हो जाती है, एनर्जी की एक यूनिट हो जाती है। और किलो वोट ओवर तो हमें पता ही है एनर्जी की क्या होती है यूनिट। तो ये तीनों ही क्या है बच्चों, एनर्जी की यूनिट है। जबकि हमारे पास किलो वोट क्या है, पावर की यूनिट है। इट मीन यहाँ पे सी ऑप्शन क्या हो जाएगा, बिल्कुल इनकरेक्ट हो जाएगा, यानी which of the following is not the unit of energy, इसलिए हमें आंसर करना है third option kilo watt. Next question देखिए, when a body falls freely towards the earth then its total energy, यानी जब कोई भी पिंड मुक्त, मुक्त रूप से पृथ्वी की ओर गिरता है तो इसकी कुल एनर्जी, तो मुक्त रूप से अगर पृथ्वी की ओर गिरता है तो हमें पर, पता है कि वो जो एनर्जी होती है वो हमेशा कांस्टेंट रहती है। तो क्या हो जाएगा इसका answer, remains constant. Next question की तरफ बढ़ते हैं, 10 number question, the weight of an object at the centre of the earth of radius R is, यानी हमें देखना है कि आर त्रिज्या की पृथ्वी के केंद्र पर किसी पिंड का भार, तो हमें भार देखना है। तो देखिए अगर हम भार की बात करें तो हम देखेंगे फॉर्मूला लगाएंगे एम इंटू जी का। तो यहाँ पे हम बोल रहे हैं कि ग्रेविटी के बिल्कुल सेंटर में है, तो जी हमारे पास क्या आ गया बच्चों, जीरो आ गया। तो ये पूरी टर्म क्या हो गई, जीरो हो गई। इसका मतलब अपना आंसर क्या आ गया कि जो वेट होगा उस ऑब्जेक्ट का वो क्या होएगा, बिल्कुल सेंटर में अर्थ के क्या हो जाएगा, शून्य हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। आर त्रिज्या की पृथ्वी के केंद्र पर किसी पिंड का भार बच्चों क्या हो जाएगा, शून्य यानी जीरो हो जाएगा। बिल्कुल आसान सा था क्योंकि जी की वैल्यू, अ, सेंटर में रखना है, अर्थ के सेंटर में, तो क्या होती है, बिल्कुल सेंटर में जीरो होती है जी की वैल्यू। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम चलते हैं। The atmosphere is held to the earth by, यानी वायुमंडल पृथ्वी से जकड़ा हुआ है, तो इसका आंसर क्या होगा, किसकी वजह से है, तो ग्रेविटी की वजह से ही है। तो सारी चीजें ग्रेविटी से ही होती है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ग्रेविटी। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम बढ़ते हैं। 12 number question, an object of mass 2 kilogram is sliding with a constant velocity of 4 meter per second on a frictionless horizontal table. Okay, the force required to keep the object moving with the same velocity, यानी 2 किलोग्राम द्रव्यमान की वस्तु घर्षण रहित क्षैतिज टेबल पर 4 मीटर पर सेकंड के नियत वेग से फिसल रही है, इस वस्तु की इसी वेग से गति बनाए रखने के लिए आवश्यक बल है। तो हमें फोर्स निकालना है, तो घर्षण रहित है तो इसका मतलब वहां पे सीधा सा आंसर क्या चला जाएगा बच्चों, जीरो न्यूटन। अगर घर्षण रहित है तो वहां हम किसी भी प्रकार के बल की बात नहीं करेंगे, तो जीरो न्यूटन क्या हो जाएगा, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, thirteen number question, from the graph. Graph दिया हुआ है आपको v और t, यानी वेलोसिटी और टाइम के बीच का एक ग्राफ है। तो इस ग्राफ को देखिए, तो हम जनरली देखते हैं कि ऐसा ग्राफ जब भी हमें मिलता है वेलोसिटी और टाइम के बीच, बच्चों ये देखना बहुत जरूरी है, ये क्या है, वेलोसिटी है और यहाँ पे एक्स एक्सिस पे क्या है, टाइम है, और यहाँ पे हमें बिल्कुल ऐसा ग्राफ मिल रहा है। तो ये किसी भी किसी भी मोशन की बात करें तो हमेशा ये यूनिफॉर्म मोशन को डिनोट करेगा, यानी ये जो ऐसा ग्राफ होगा v और t, velocity और टाइम के बीच में, ये हमेशा यूनिफॉर्म मोशन को शो करेगा। इसका मतलब यहाँ पे आंसर क्या हो गया, in uniform motion. Next question देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है fourteen number question, which of the following figure represent uniform motion. बिल्कुल पिछले क्वेश्चन की तरह ही है, लेकिन यहाँ पे ध्यान देने वाली बात है, पिछले क्वेश्चन में क्या था, यहाँ पे था वेलोसिटी, यानी वाई एक्सिस पे वेलोसिटी था, जबकि एक्स एक्सिस पे क्या था, टाइम था। इस बार इन्होंने चेंज करा है, वाई एक्सिस पे दिया है इन्होंने डिस्टेंस और एक्स एक्सिस पे इन्होंने दिया है टाइम। तो ग्राफ सीधी सी बात है बिल्कुल क्या हो जाएगा बच्चों, चेंज हो जाएगा। पहले ग्राफ ऐसा था, इस बार यूनिफॉर्म मोशन का ग्राफ क्या हो जाएगा, कुछ इस प्रकार हो जाएगा, यानी फर्स्ट ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, slope of a velocity time graph gives, यानी किसी भी वेलोसिटी टाइम ग्राफ की बात करें तो उसकी जो स्लोप होती है वो क्या डिनोट करती है, तो हम जानते हैं वेलोसिटी टाइम जो है उसकी स्लोप हमेशा एक्सेलरेशन को डिनोट करेगी। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा बच्चों, थर्ड ऑप्शन इसका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम बढ़ते हैं, sixteen number question, area under V T graph represent a physical quantity which has the unit. यानी हमें देखना है कि अगर हम वेलोसिटी और टाइम का ग्राफ अगर बनाते हैं तो उसमें जो भी एरिया है, जो भी एरिया है उस ग्राफ से कवर हो रहा है, तो उस एरिया से हमें कौन सी फिजिकल क्वांटिटी मिलेगी। तो इस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। देखिए वेलोसिटी और टाइम, वेलोसिटी और टाइम के ग्राफ की बात करें तो ये डिनोट करता है डिस्टेंस को। किसको डिनोट करेगा ये, डिस्टेंस को डिनोट करेगा। एक सेकंड देखिएगा आप लोग, वेलोसिटी इक्वल्स टू क्या होता है, डिस्टेंस डिवाइडेड बाय टाइम। तो हमें यहाँ पे v और t का ग्राफ लेना है, तो हम क्या करेंगे, डिस्टेंस इक्वल्स टू क्या हो जाएगा, v into T. तो देखिए v into T जब हमने करा हमारे पास आंसर क्या आया, डिस्टेंस। और डिस्टेंस की यूनिट क्या होती है बच्चों, मीटर होती है। It mean यहाँ पे आंसर क्या हो जाएगा, सेकंड ऑप्शन यानी मीटर क्या हो जाएगा, बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो अंतिम नंबर क्वेश्चन की जो कुछ इस प्रकार है, SI unit of temperature is, यानी हमें देखना है कि टेम्परेचर की एसआई यूनिट क्या होती है। तो हम सभी लोग जानते हैं कि जो केल्विन होती है वो टेम्परेचर की क्या है, एक एसआई यूनिट है। ओके, चलिए अब हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। चलिए देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों के सामने कुछ इस प्रकार है, the density of water is maximum eight, यानी हमें देखना है कि जो वाटर की डेंसिटी होती है वो किस टेम्परेचर पे मैक्सिमम होती है। तो हम सभी लोग जानते हैं कि 4 डिग्री सेंटीग्रेड पे जो वाटर की डेंसिटी होती है वो मैक्सिमम होती है। अब यहाँ पे देखिए कोई भी यहाँ पे 4 डिग्री सेंटीग्रेड का ऑप्शन नहीं है, तो अब हम क्या करते हैं, इस 4 डिग्री सेंटीग्रेड को कन्वर्ट कर देते हैं केल्विन में। और हम लोग जानते हैं जब हम केल्विन में कन्वर्ट करते हैं डिग्री सेल्सियस को तो हमें क्या करना पड़ता है, 273 में ऐड करना पड़ता है उस टेम्परेचर को। तो मैंने 4 डिग्री को यहाँ पे क्या कर दिया, ऐड कर दिया, तो अपने पास आंसर आया है बच्चों 277 केल्विन, यानी यहाँ पे जो ऑप्शन है वो बी ऑप्शन क्या है, एकदम करेक्ट है। चलिए अब हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कुछ इस प्रकार है। नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following element has the Latin name of kalium, यानी हमें यहाँ देखना है कि जो केलियम जो लैटिन नेम है कौन से एलिमेंट का है। तो देखिए केलियम हमारे पास क्या है, केलियम। केलियम यानी के, के से हम डिनोट किसको करते हैं बच्चों, पोटेशियम को डिनोट करते हैं। किसको डिनोट करते हैं हम, पोटेशियम को। तो I hope आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि यहाँ पे भी ऑप्शन क्या है, एकदम करेक्ट है। चलिए अब हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। I hope आप लोगों को क्लियर समझ में आ गया होगा। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है 20 number, who among the following discovered the proton, यानी हमें यहाँ देखना है कि प्रोटॉन की डिस्कवरी कौन से साइंटिस्ट ने करी है। तो हम सभी जानते हैं कि जो गोल्डस्टीन थे, यानी गोल्डस्टीन साइंटिस्ट थे, उन्होंने यहाँ पे प्रोटॉन की डिस्कवरी करी है। तो यहाँ फर्स्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा, एकदम करेक्ट। चलिए अब हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। और नेक्स्ट क्वेश्चन आप लोगों के सामने है 21 नंबर क्वेश्चन जो है mass of an electron is. बच्चों यहाँ हमें देखना है कि इलेक्ट्रॉन का जो मास होता है वो कितना होता है। बड़ा ही सिंपल सा क्वेश्चन है कि जो इलेक्ट्रॉन का मास होता है वो 9.1 point one into ten to the power minus thirty one kilogram होता है। कितना, 9.1 point one into ten to the power minus thirty one kilogram. अपने को यूनिट यहाँ पे ध्यान रखनी है। काफी बार एग्जामिनर क्या करता है, ग्राम किलोग्राम में कन्वर्ट करके भी इसको दे सकता है, लेकिन हमारे यहाँ किलोग्राम यूनिट लिखी हुई है तो सीधा सा आंसर जाएगा 9.1 point one into ten to the power minus thirty one kilogram. चलिए अब हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। I hope आप लोगों को समझ में आ रहा होगा। देखिए अगला क्वेश्चन है number of electrons present in magnesium is. देखिए मैग्नीशियम में कितने इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट है, तो आप लोग जानते हैं सोडियम आता है 11 नंबर पे और मैग्नीशियम आता है 12 नंबर पे, यानी यहाँ पे एटॉमिक नंबर मैग्नीशियम का कितना है 12, इसका मतलब इसके अंदर प्रोटॉन भी कितने हैं 12 और इसके अंदर इलेक्ट्रॉन भी कितने हैं 12, तो यहाँ पे आंसर क्या हो जाएगा 12। तो यहाँ पे फर्स्ट ऑप्शन क्या हो गया, एकदम करेक्ट हो गया। चलिए बच्चों अब हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। और बड़े आसान आसान से क्वेश्चन है, बहुत ही ध्यान पूर्वक आप लोगों को इन क्वेश्चंस को देखना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, number of electrons and protons present in aluminium is respectively, यानी हमें एल्यूमिनियम की बात करनी है, किसकी, एल्यूमिनियम की। एल्यूमिनियम में हमें देखना है एटॉमिक नंबर कितना होता है 13, और एटॉमिक नंबर क्या डिनोट करता है प्रोटॉन, तो प्रोटॉन भी कितने हो गए 13, और जितने प्रोटॉन होते हैं उतने ही क्या होते हैं इलेक्ट्रॉन, तो इलेक्ट्रॉन भी कितना हो गया 13। तो यहाँ पे 13 तो क्या हो जाएंगे बच्चों, इलेक्ट्रॉन हो जाएंगे, और 13 ही क्या हो जाएंगे प्रोटॉन हो जाएंगे, यानी यहाँ पे ए ऑप्शन क्या है एकदम करेक्ट है। चलिए अब हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है the symbol of mercury is. बच्चों वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि मरकरी का सिंबल क्या होता है। तो मरकरी का सिंबल देखने में तो आपको नाम दिखाई दे रहा है मरकरी, तो आप एम सोचोगे, तो हमें नहीं सोचना है। मरकरी का जो सिंबल होता है बच्चों वो क्या होता है, एच जी होता है। तो इसका मतलब यहाँ पे फर्स्ट ऑप्शन क्या हो गया, एकदम करेक्ट हो गया। चलिए अब हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है अपने पास 25 नंबर क्वेश्चन है, which of the following is a correct formula, यानी हमारे पास टेम्परेचर कन्वर्ट का फॉर्मूला दिया हुआ है और हमें यहाँ देखना है कि कौन सा करेक्ट है। तो अभी अभी मैंने आप लोगों को बताया था कि जब केल्विन हमें निकालना हो और डिग्री सेल्सियस हमारे पास हो तो उसमें 273 सिंपल ऐड करना होता है। तो यहाँ पे क्या हो गया, ए ऑप्शन एकदम करेक्ट हो गया। चलिए अब हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। The process of melting is, यानी मेल्टिंग की जो प्रोसेस होती है उसे हम क्या कहते हैं। तो बच्चों देखिए मेल्ट, और मेल्टिंग की जो प्रोसेस है वो कौन से स्टेट से कौन से स्टेट तक होती है, ये हमारे पास क्वेश्चन है कि स्टेट जो है मेल्टिंग की वो कौन से स्टेट से होगी। देखिए हमारे पास एक सॉलिड, सॉलिड, हमारे पास क्या है लिक्विड, और हमारे पास मान लीजिए गैसियस या वेपर फेज है, ये मैंने यहाँ पे लिख दिया। अब देखिए सॉलिड से जब हम लिक्विड की तरफ चलते हैं तो इसे हम बोलते हैं मेल्टिंग। क्या बोलते हैं बच्चों? मेल्टिंग। तो I hope आप लोगों को समझ में आ रहा होगा कि मेल्टिंग पूछा है तो ये कौन से स्टेट से कौन से स्टेट तक होगी, तो वो होगी change from solid to liquid, यानी यहाँ पे फर्स्ट ऑप्शन एकदम करेक्ट है। चलिए अब हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, which of the following mixture is homogeneous mixture, यानी आप लोगों को देखना है कि जो मिक्सचर आप लोगों के सामने है उनमें से होमोजीनस मिक्सचर कौन सा है। होमोजीनस मिक्सचर यानी टोटली मिक्स हो जाए जो भी सोल्यूट और सॉल्वेंट है। देखिए H2 और ऑयल कभी भी होमोजीनस नहीं होता है, एक हेट्रोजीनस मिक्सचर है। H2O plus salt यानी नमक हमारे पास क्या होता है, होमोजीनस होता है। H2 और सैंड भी कभी भी होमोजीनस नहीं होता है, ये दोनों ही हेट्रोजीनस है, जबकि H2O plus salt क्या है, एक होमोजीनस मिक्सचर है। चलिए तो यहाँ पे भी ऑप्शन क्या हो गया, एकदम करेक्ट हो गया। अब हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है 28 number question, the number of moles present in eighteen, 18 gram of water will be. आप लोगों को यहाँ पे मोल कैलकुलेट करना है। मोल का फॉर्मूला सिंपली हम लोग जानते हैं गिवन ग्राम, यानी जो भी ग्राम आपको गिवन है, कितना है 18 ग्राम गिवन है, तो मैंने लिख लिया 18 gram divided by molecular weight. Molecular weight किसका है, वाटर का। तो वाटर क्या होता है बच्चों, H2O होता है, और इसका मॉलिक्यूलर वेट क्या होता है, 18 होता है। क्या होता है, 18। और यूनिट हम लोग साथ लिख देंगे ग्राम पर मोल, 18 ग्राम पर मोल। तो मैंने यहाँ पे लिख दिया 18 ग्राम पर मोल। देखिए अब यहाँ पे देखिए इजीली आंसर क्या आ रहा है, ये ग्राम से ग्राम कट गया, ये मोल ऊपर चला गया, तो आंसर आ गया अपने पास 1 मोल। तो इसका आंसर क्या है, 1 मोल। कौन से ऑप्शन में है, फर्स्ट ऑप्शन में। बड़ा ही आसान सा था, 1 मोल क्या हो जाएगा इसका आंसर। समझ में आ रहा है आप लोगों को। चलिए 29 नंबर क्वेश्चन देखिए, 29 नंबर क्वेश्चन तो बिल्कुल आसान सा है। The number of electrons present in nth electronic level is, यानी nth electronic level में जब भी हमें इलेक्ट्रॉन का नंबर निकालना हो तो कौन सा फॉर्मूला यूज करेंगे, तो बच्चों वो है टू एन स्क्वायर। ये तो बिल्कुल थ्योरेटिकल क्वेश्चन मान लीजिए, याद रखने वाला क्वेश्चन था, टू एन स्क्वायर, इसका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम चलते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन थोड़ा सा इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है पर है इजी। देखिए एन एलिमेंट एक्स, हमारे पास एक एलिमेंट क्या है, एक्स है, जिसकी वैलेंसी क्या है बच्चों, 3 है। चलिए उसके बाद में क्या है, combine with another element Y of valency 2।
ठीक है। The formula of the compound formed is, देखिए हमने 9th class में पढ़ा है कि जब भी किसी कंपाउंड का फॉर्मेशन करना होता है तो हम लोग क्या करते हैं, उसकी वैलेंसी का एक्सचेंज करते हैं। अगर वैलेंसी सेम होती तो कट कर देते, लेकिन यहाँ पे वैलेंसी क्या है, डिफरेंट है, तो हम क्या करेंगे, वैलेंसी का एक्सचेंज, यानी ये 2 नंबर तो इधर आ जाएगा और ये 3 नंबर इधर आ जाएगा। तो देखिए बच्चों क्या बचा, x की तरफ तो क्या आ गया, 2 आ गया, तो x के नीचे क्या लिखना है, 2। Y की तरफ कौन आ गया बच्चों, ये देखिए 3 कहाँ चला गया, y की तरफ, तो ये क्या हो गया, x to Y three इसका फॉर्मूला हो गया, इस कंपाउंड का फॉर्मूला। तो ये x to Y three हमारे पास बी ऑप्शन में, यानी यहाँ पे बी ऑप्शन क्या हो जाता है, एकदम करेक्ट हो जाता है। चलिए अगला क्वेश्चन है हमारे पास, an element A has atomic mass 39 and atomic number 19। देखिए ये भी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है बच्चों। देखिए हमारे पास एक एलिमेंट है ए, चलिए जी ये मैंने लिख लिया एक एलिमेंट ए, ठीक है। अब यहाँ पे बोल रहे हैं कि एटॉमिक नंबर कितना है, 19, तो वो भी मैंने लिख लिया कि भाई ये 19 नंबर का कोई भी एक एलिमेंट हो सकता है। अब हम क्या करते हैं, इस क्वेश्चन को आगे बढ़ते हैं। Which one of the following ion it will form on losing one electron, यानी अगर ये एक इलेक्ट्रॉन डोनेट कर देता है तो कौन सा आयन फॉर्म होगा। देखिए सबसे पहले तो हम इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखते हैं, तो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्या हो जाएगा बच्चों, 2 8 9। अब इसको 8 होना है तो एक इलेक्ट्रॉन क्या कर देता है, डोनेट, यानी 1 इलेक्ट्रॉन इसने क्या कर दिया, डोनेट। तो यही तो लाइन ये बोल रहा है कि 1 इलेक्ट्रॉन यहाँ से चला जाता है, लूज हो जाता है, तब क्या फॉर्म होगा। देखो जब भी डोनेट या डोनेशन की बात आए, इलेक्ट्रॉन डोनेट की बात आए, तो उस एलिमेंट पे चार्ज क्या आता है बच्चों, पॉजिटिव चार्ज आता है। कैसा चार्ज आता है, पॉजिटिव। कितना इलेक्ट्रॉन डोनेट हुआ है, ये बोल रहे हैं 1, तो चार्ज भी क्या हो गया, प्लस का 1। तो हमारे पास ये आयन क्या हो जाएगा, ए प्लस वन। अब 1 को लिखो चाहे ना लिखो, इसलिए सिंपली क्या हो गया, ए प्लस, यहाँ पे फर्स्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा, एकदम करेक्ट। चलिए अब हम चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है हमारे पास 32 नंबर क्वेश्चन। देखिए अगला क्वेश्चन कुछ इस प्रकार है, which of the following is not a gas at room temperature, यानी हमें देखना है कि रूम टेम्परेचर पे कौन सी एक गैस नहीं है। देखिए हीलियम हम लोग जानते हैं क्या होती है, एक गैस। आर्गन भी हम जानते हैं क्या होती है, एक गैस। ऑक्सीजन भी हम लोग जानते हैं क्या होती है, गैस। लेकिन ब्रोमीन कभी भी रूम टेम्परेचर पे गैस नहीं होती है। ब्रोमीन क्या है बच्चों, ब्रोमीन एक गैस नहीं है। ब्रोमीन क्या होती है, लिक्विड फॉर्म होती है। क्या फॉर्म होती है बच्चों, लिक्विड फॉर्म। इसका मतलब यहाँ पे क्या हो जाएगा, सी ऑप्शन एकदम करेक्ट हो जाएगा। चलिए अब हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है atomic number of oganesson is. देखिए बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है। देखिए पीरियोडिक टेबल में, पीरियोडिक टेबल में टोटल सेवन पीरियड्स होते हैं और सेवन पीरियड में जो सबसे लास्ट जो नंबर है वो है वन वन एट और सबसे लास्ट नंबर यानी वन वन एट इस नंबर पे जो एलिमेंट डिस्कवर हुआ है वो कौन है, ऑग्नेशियम है। इसका मतलब यहाँ पे जो ऑप्शन हो जाएगा वो करेक्ट क्या है, सेकंड ऑप्शन एकदम करेक्ट है। फोर नंबर क्वेश्चन है the inner mitochondrial membrane gives rise to finger like projection. Finger like projection को हम क्या कहते हैं, तो हम जानते हैं कि माइटोकॉन्ड्रियल मेम्ब्रेन में जो फिंगर लाइक स्ट्रक्चर्स होती हैं उनको हम बोलते हैं क्रिस्टी। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए thirty five number question, the symbiotic association between fungi and roots of higher plants is referred to as. यानी कवक व उच्च पादप मूल के बीच सहजीवी संबंध को क्या कहते हैं। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। तो हम जानते हैं फंजाई और जो हायर प्लांट्स होंगे तो उनके बीच में जो सिम्बायोटिक एसोसिएशन होता है उसको हम क्या बोलते हैं, माइकोराइजा यानी कवक मूल कहते हैं। तो यहाँ पे बहुत ही आसान सा क्वेश्चन था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है in which phylum cnidoblast cells are present, यानी किस संघ में निडोब्लास्ट सेल्स है जो पाई जाती है। तो हम जानते हैं कि जो सिलेंट्रेटा होता है उसमें क्या होती है, निडोब्लास्ट सेल्स प्रेजेंट होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है thirty seven number question, crossing over occurs in which stage. Very very important question है। तो हम जानते हैं पैकाइटिन स्टेट में हमें जीन विनिमय अवस्था स्टेज दिखाई देती है। तो यहाँ पे थर्ड ऑप्शन क्या हो जाएगा, बिल्कुल करेक्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है thirty eight number question, which of the following is an example of parthenogenesis. Parthenogenesis यानी अनिषेक जनन का एग्जाम्पल कौन सा है, तो हम जानते हैं ड्रोन क्या है इसका Best एग्जाम्पल है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, थर्टी नाइन नंबर क्वेश्चन देखिए, which of the following is infective stage of malarial parasite in human. तो कौन सी वो स्टेज है जो मलेरिया परजीवी की अवस्था मनुष्य को संक्रमित करती है, तो हम जानते हैं स्पोरोजोइट स्टेज क्या होती है, यहाँ पे ये संक्रमण वाली स्टेज होती है। तो यहाँ पे सेकंड ऑप्शन क्या हो जाएगा, बिल्कुल करेक्ट। देखिए बच्चों फोर्टी नंबर क्वेश्चन बड़ा ही इजी सा क्वेश्चन है।
Which mosquito is the carrier of dengue, यानी हमें देखना है कि कौन सा मच्छर डेंगू रोग का वाहक है। तो देखिए हम जानते हैं कि जो एनोफिलीज होती है, यानी फीमेल जो एनोफिलीज होती है वो मलेरिया की वेक्टर होती है, लेकिन जो एडीज मॉस्क्यूटो है वो किसकी वेक्टर होती है बच्चों, डेंगू की वेक्टर होती है। यानी यहाँ पे थर्ड ऑप्शन क्या हो जाएगा, बिल्कुल करेक्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, which mosquito is the carrier of dengue, यानी डेंगू का कैरियर क्या होगा? तो हम जानते हैं फीमेल जो एनाफिलीज होती है वो क्या होती है, कैरियर होती है। अब हम चलते हैं 41 नंबर क्वेश्चन की तरफ। 41 नंबर क्वेश्चन हमारे पास है, which of the following gas is not responsible for causing green house effect, यानी ग्रीन हाउस इफेक्ट के लिए कौन सी गैस है जो रिस्पॉन्सिबल नहीं है। तो देखिए ग्रीन हाउस के लिए सी एच फोर रिस्पॉन्सिबल होती है, सी ओ टू भी होती है, एन टू ओ भी होती है, लेकिन, अ, सी एफ सी यानी क्लोरोफ्लोरोकार्बन इतना रिस्पॉन्सिबल नहीं होता है। तो यहाँ पे फर्स्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा, बिल्कुल करेक्ट। देखिए next question, select the incorrect options in the following, यानी हमें देखना है कि इनकरेक्ट कौन सा इनमें से। देखिए अब फ्लोएम वाटर कंडक्शन करता है, ये इनकरेक्ट है। जाइलम फूड कंडक्शन करता है, ये भी क्या है, इनकरेक्ट है। यहाँ पे देखिए पैरेन्काइमा डेड टिश्यू नहीं, ये भी इनकरेक्ट। सारे के सारे क्या है यहाँ पे इनकरेक्ट है, यानी फोर्थ ऑप्शन क्या हो जाएगा, बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, the longest cell of the body is, यानी अपनी बॉडी की सबसे लॉन्गेस्ट सेल कौन सी होती है? तो हम जानते हैं नर्व सेल क्या होगा, इसका आंसर होगा नर्व सेल क्या होती है, सबसे लॉन्गेस्ट सेल होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है 44 number question, the site of dark reaction in chloroplast. हम जानते हैं कि क्लोरोप्लास्ट में जो डार्क साइट होती है, डार्क साइट होती है उसे हम क्या बोलते हैं, स्ट्रोमा बोलते हैं। यानी यहाँ पे आंसर क्या हो जाएगा, फर्स्ट ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। Next question, next question 45 number question है, who propose fluid mosaic model, यानी तरल मोजेक मॉडल, मॉडल जो है वो किसने प्रतिपादित किया था? तो हम जानते हैं कि सिंगर एंड निकोलसन ने क्या करा था, फ्लूइड मोजेक मॉडल को, अ, प्रपोज करा था। यानी डी ऑप्शन क्या हो जाएगा, बिल्कुल करेक्ट। देखिए ये नहीं होगा, ये भी नहीं होगा, वाटसन एंड क्रिक भी नहीं होगा। तो फाइनली हमारे पास आंसर क्या आ गया, फोर्थ ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम चलते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है circulatory system in cockroach is, यानी कॉकरोच का सर्कुलेटरी सिस्टम कैसा होता है? तो हम जानते हैं ओपन सिस्टम होता है कॉकरोच में। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, फर्स्ट ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए आप लोग, 47 number question, plant producing naked seed belong to. हमारे को पता लगाना है कि नग्न बीज बनाने वाला पादप कौन से इन ऑप्शंस में से कोरिलेट करता है। तो हम जानते हैं कि जो जिम्नोस्पर्म होते हैं वो क्या होते हैं, नेक्ड सीड होते हैं। तो यहाँ पे सी ऑप्शन क्या हो जाएगा, बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। 48 नंबर देखिए, which is the correct sequence of a cell cycle. तो हम जानते हैं कि सेल साइकिल की अगर हम बात करते हैं तो सबसे पहले सेल साइकिल में जो स्टेज आती है बच्चों वो आती है जी वन, उसके बाद में स्टेज आती है वो कौन सी होती है, एस, और एस के बाद में जो स्टेज आती है वो होती है जी टू। तो ये स्टेज होती है G one, S and G two, और देन आती है हमारे पास एम फेज। तो यहाँ पे हमने इस सीक्वेंस को करेक्ट करना है, जी वन, एस, जी टू और देन क्या आती है एम फेज। तो यहाँ पे सी ऑप्शन क्या हो जाएगा, बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। बहुत ही आसान आसान से क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, 49 number question, the technique of growing two or more different crops together in the same field known as, यानी एक ही फील्ड में दो या दो से अधिक फसलों को एक साथ उगाना तो क्या कहलाता है? तो बच्चों उसे अपन क्या बोलते हैं, मिक्स्ड क्रॉपिंग बोलते हैं, यानी मिश्रित फसल बोलते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम बढ़ते हैं। 50 number question, Nissl's granules are present in, यानी जो निसेल्स कणिकाएं होती है वो कहाँ प्रेजेंट होती है? तो हम जानते हैं निसेल्स जो सेल्स होती है, सॉरी निसेल्स जो ग्रेनुअल्स होती है वो कौन से सेल में प्रेजेंट होती है बच्चों, नर्व सेल में प्रेजेंट होती है। बहुत ही अच्छा सा क्वेश्चन था।
Hello dear students, myself Narottam Jangid, team mathematics. Today is discuss DTSE solution of class 9th class. तो इसका 51 क्वेश्चन है कि 32 की पावर वन बाई फाइव और 125 की पावर माइनस वन अपॉन थ्री का किसके इक्वल है। ठीक है, तो इस 32 को हम लिखेंगे 2 की पावर 5, 32 को लिखेंगे 2 की पावर 5, क्लियर, और उसकी पावर वन बाई फाइव, फिर है इंटू ये 125 है, 125 है, 125 को लिखेंगे 5 की पावर 3 और उसकी पावर कितनी है माइनस वन बाई थ्री। अब इसमें एक कॉन्सेप्ट होता है, पावर पर पावर होती है तो दोनों आपस में मल्टीप्लाई होती है, तो मल्टीप्लाई हो गया तो यह 5 से 5 कैंसिल हो गया और यहाँ 3 से 3 कैंसिल हो गया, यहाँ पे बच गया 2 की पावर 1, 2 की पावर 1 कभी नहीं लिखते, और इंटू यहाँ पे बच गया 5 की पावर माइनस वन, माइनस वन पावर नीचे आएगी, माइनस वन पावर नीचे आएगी तो टू अपॉन फाइव, आपका ऑप्शन हो गया थर्ड। क्लियर है? क्लियर। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है क्यूब रूट। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्यूब रूट है 250, 250 का क्यूब रूट है। ये जो अंदर, ये जो अंदर लिखा हुआ है इसका मतलब है पावर वन बाई थ्री है। ये पावर कितनी है, वन बाई थ्री है, तो हो जाएगा 250 की पावर है वन बाई थ्री और डिवाइड हो रहा है, भाग लग रहा है किसका, 10 की घात, 10 की पावर वन बाई थ्री। Divide का मतलब नीचे आएगा, डिवाइड का मतलब नीचे आएगा, और दोनों की घात वन बाई थ्री है, दोनों की पावर कितनी है, वन बाई थ्री है, तो क्या होगा, होल पावर लग जाएगी, टू फिफ्टी अपॉन टेन की पावर वन बाई थ्री लग जाएगा। यहाँ पे जीरो से जीरो कैंसिल हो गया, तो क्या आ गया, ट्वेंटी फाइव की पावर, ट्वेंटी फाइव की पावर वन बाई थ्री, यानी कि इसको हम ऐसे लिख सकते हैं ट्वेंटी फाइव का क्यूब रूट। इसका ऑप्शन क्या आएगा, फर्स्ट ऑप्शन आएगा, फर्स्ट ऑप्शन आएगा। क्लियर है, क्लियर। तो ये क्वेश्चन इजी था। नेक्स्ट क्वेश्चन करें, which is great, which is greater, इनमें से बड़ा कौन सा है, दो संख्या है, इन दोनों में से बड़ी संख्या कौन सी है। क्लियर है, तो बड़ी संख्या के बारे में डिस्कस करें। अब अपन को देखने को ये लग रहा है कि दोनों का मतलब बच्चे जनरली गलती क्या करते हैं कि हाँ इसका आंसर मैंने दस माइनस तीन अंडर रूट तीन बता देते हैं, जबकि इसका इनका अंतर अंडर रूट तीन नहीं होगा, इसका अंतर अंडर रूट तीन नहीं होगा, क्योंकि अंडर रूट दस माइनस अंडर रूट सात का मान अंडर रूट तीन नहीं होगा। क्लियर है, क्लियर। तो इसका हम करेंगे परिमेयकरण, रैशनलाइज, दोनों का, दोनों का रैशनलाइज करेंगे। तो मतलब अंडर रूट सात, अंडर रूट दस प्लस अंडर रूट सात का ऊपर नीचे गुणा करेंगे, और इसमें करेंगे अंडर रूट ग्यारह, सॉरी अंडर रूट ग्यारह प्लस अंडर रूट आठ अपॉन अंडर रूट ग्यारह प्लस अंडर रूट आठ का ऊपर नीचे, दो संख्या दोनों को अलग अलग सोल्व करेंगे। ठीक है, ऊपर लग रहा है ए प्लस बी और ए माइनस बी, क्या होता है A square minus B square, तो A square minus B square क्या होगा, इसका स्क्वायर क्या होगा दस और माइनस इसका स्क्वायर कितना होगा सात, और नीचे क्या रहेगा अंडर रूट दस प्लस अंडर रूट सात। क्लियर। और इसमें क्या रहेगा A square minus B square यहाँ पे भी लगेगा, तो होगा ग्यारह माइनस अंडर रूट ग्यारह माइनस अंडर रूट आठ, सॉरी अंडर रूट नहीं आएगा, यहाँ स्क्वायर करेंगे तो आठ हो जाएगा, अपॉन ये आएगा ग्यारह प्लस अंडर रूट आठ। क्लियर। तो दस माइनस सात कितना होगा, तीन होगा, ये दस माइनस सात ये कितना होगा तीन होगा, तीन बटे अंडर रूट दस प्लस अंडर रूट सात, और ये आएगा तीन बटे अंडर रूट ग्यारह प्लस अंडर रूट आठ। अब इनमें देखो अंश और हर, न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर, दोनों का अंश समान है, दोनों का न्यूमरेटर समान है। अब दोनों का, दोनों संख्या है, दो संख्या अलग अलग, ये इसी के इक्वल है, दोनों संख्या, दोनों का अंश समान है, न्यूमरेटर समान है। अब हर जिसका बड़ा होगा वो संख्या छोटी होगी, जिसका डिनोमिनेटर बड़ा होगा वो संख्या क्या होगी, छोटी होगी, वो नंबर क्या होगा, तो रूट सात रूट दस प्लस रूट सात का मान इससे कम हो, इससे कम होगा, क्योंकि यहाँ पे रूट दस है और यहाँ रूट सात है, इन दोनों को जोड़ेंगे तो जो भी संख्या आएगा, जो भी मान आएगा वो क्या होगा, रूट ग्यारह रूट आठ से कम आएगा। तो इन दोनों के हर की बात करें तो ये वाला हर बड़ा है, और किसी भी भिन्न में, किसी भी भिन्न के अंदर, किसी भी फ्रैक्शन के अंदर अगर डिनोमिनेटर बड़ा होता है तो वो संख्या क्या होगी, कम होगी। तो ये संख्या क्या होगी, कम होगी, और ये कौन सी होगी, बड़ी होगी। रूट दस माइनस रूट सात क्या होगा, बड़ा होगा। क्लियर है? क्लियर। रूट दस माइनस रूट सात, भाई ये संख्या कम कम है, ये संख्या ज्यादा है, तो ये कम है, जिसका इसका हर कम है तो ये संख्या बड़ी होगी, तो इसका आंसर आएगा फर्स्ट ऑप्शन। क्लियर है? बच्चे जनरली करते हैं कि ये भी रूट तीन हो गया, ये भी रूट तीन हो गया, दोनों को बराबर बता दिया। क्लियर है? या दोनों बराबर है, जबकि दोनों बराबर नहीं होगी। बड़ी संख्या कौन सी होगी, रूट दस माइनस रूट सात होगी। उसका कारण यह है कि दोनों का अंश समान है, अंश समान है, लेकिन हर जिसका जिसका हर बड़ा हो गया, जिसका डिनोमिनेटर बड़ा हो गया, वो संख्या क्या होगी, कम होगी। क्लियर है? वो संख्या क्या होगी, कम होगी, तो ये कम होगा और ये ज्यादा होगा। क्लियर है? क्लियर। नेक्स्ट क्वेश्चन करें। X plus one upon x का मान पांच है, तो x की घात चार और plus one upon x square का मान वैल्यू निकालना है। ठीक है, तो इसको क्या करेंगे, इसको आप क्या करो, इस x की घात जो नीचे एक्स स्क्वायर है इसको आप सेपरेट कर दो, इसको आप अलग अलग कर दो, upon x square upon x square, इसको अलग अलग कर दो। X की घात चार बटे एक्स स्क्वायर क्या होगा, x की घात दो होगा, ये होगा x square plus one upon x square, यानी कि आपको इसका मान निकालना है। बात समझ में आ रही है? यानी कि आपको इसका मान निकालना है, तो आप क्या करोगे, इसका होल स्क्वायर कर दो। ये है ना, x plus one upon x का मान कितना है, पांच है, इसका दोनों साइड होल स्क्वायर कर दो, कर दिया। इसका होल स्क्वायर क्या होगा, a square plus b square plus two a b, two into x into one upon x, और इसका स्क्वायर कितना होगा, पच्चीस होगा। ये दोनों कट गए, क्लियर है। ये दो बच गया, ये दो उधर जाके क्या हो गया, माइनस का हो गया। तो x square plus one upon x square का मान हो गया पच्चीस माइनस दो बराबर कितना हो गया, तेईस। इसका मतलब आपका ऑप्शन आ गया, सेकंड ऑप्शन आ गया। क्लियर है? सिंपल सा है, आपको इसका होल स्क्वायर करना है। जनरली इसको इस तरीके से करना है और आपको इसी का मान निकालना था, तो हम इस तरीके से इजीली निकाल लिया। क्लियर है? सिंपल सा क्वेश्चन है। क्लियर। नेक्स्ट क्वेश्चन है अपना 55 question, one of the dimension of the cuboid whose volume is 16x square minus 26x plus 10 is.
इन एक घनाभ है, घनाभ का आयतन आपको दे रखा है, तो उनमें से एक डायमेंशन, एक सीमा क्या होगी। घनाभ में होती है लेंथ, विड्थ और हाइट, तो उनमें से कोई लेंथ, विड्थ और हाइट कौन सी होगी, सिर्फ एक एक पूछ रहा है, ठीक है। और दूसरी बात आयतन, आयतन होता है length into width into height, लंबाई गुणा चौड़ाई गुणा ऊंचाई, ये होता है आयतन। तो घनाभ का आयतन का फॉर्मूला होता है L into B into H, ये होता है, ठीक है। तो अपने को आयतन दे रखा है, अपने को आयतन दे रखा है, क्या दे रखा है, सोलह एक्स स्क्वायर माइनस का ट्वेंटी सिक्स एक्स और प्लस का टेन, क्लियर है। ये अपने को आयतन दे रखा है। इसको हम थोड़ा फैक्टर बनाएंगे, इसके हम फैक्टर बनाएंगे, फैक्टर करना बनाएंगे सोलह एक्स स्क्वायर, इसको लिखेंगे माइनस के सोलह एक्स और माइनस के दस एक्स और प्लस के दस, ये हो गया, ये इसके फैक्टर हो गए। तो इसमें से सोलह एक्स को बना रहा है, पहले दो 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 के जोड़े बनाएंगे, इसमें सोलह एक्स को बना रहा है, सोलह एक्स कॉमन ले लिया तो क्या बच गया, एक्स माइनस एक, और इन दोनों में माइनस दस कॉमन आ रहा है, एक्स माइनस एक, क्लियर है, एक्स माइनस एक हो गया, एक्स माइनस एक हो गया। अब दोनों में ब्रैकेट सेम हो गया, ब्रैकेट सेम हो गया था, एक्स माइनस एक कॉमन ले लिया, एक्स माइनस एक कॉमन ले लिया तो क्या हो गया, सोलह एक्स माइनस दस। अब इसमें से टू और कॉमन आ रहा है, इसमें से टू कॉमन आ रहा है, तो टू कॉमन लेने पर यह ऐसा हो जाएगा टू इंटू, ये टू मैंने स्टार्टिंग में लिख रहा हूँ, एक्स माइनस एक और ये हो गया आठ एक्स माइनस पाँच। अब देखो एक तो होगी ती, ये तीन तीन फैक्टर हो गए, तीन गुणनखंड हो गए, इसमें एक तो होगी लेंथ, एक होगी विड्थ, एक होगी हाइट। कौन सी होगी ये अपने को आइडिया नहीं है कि कौन सी लेंथ होगी कौन सी विड्थ होगी। तो अपने देखो दो, ये भी ऑप्शन में आ रहा है, एक्स माइनस एक भी ऑप्शन में आ रहा है और आठ एक्स माइनस पाँच भी अपने ऑप्शन में आ रहा है। तो वन ऑफ द, मतलब तीनों में से कौन सी एक डायमेंशन होगी, तो तीनों ही आ गई, एक तो लेंथ है, एक विड्थ है, एक हाइट है, तो अपना ऑप्शन आएगा इसका फोर्थ। क्लियर है, फोर्थ ऑप्शन आएगा। क्लियर। नेक्स्ट क्वेश्चन करें, फैक्टराइज, इसका फैक्टर करना है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है, कैसे होगा देखो इसके लिए आपको एक फॉर्मूला याद होना चाहिए। फॉर्मूला ये होगा A cube plus B cube plus C cube minus three A B C equal to होता है A plus B plus C, और फिर आता है A square plus B square plus C square minus A B minus B C minus C A, ये आता है। और इसमें एक कंडीशन होती है, अगर A plus B plus C zero होता है तो इसका मतलब ये पूरा ही जीरो हो गया, A plus B plus C का मान अगर जीरो होगा तो ये पूरा ही जीरो हो गया, इधर का क्या हो गया, राइट हैंड साइड जीरो हो गया। तो इसका मतलब क्या होगा, A cube plus B cube plus C cube minus three A B C का मान क्या होगा, जीरो होगा। और ये उधर जाके क्या हो गया, प्लस का हो गया, A cube plus B cube plus C cube equal to कितना होगा, ए थ्री ए बी सी। ये फॉर्मूला होता है। ये कब होता है, जब A plus B plus C का मान जीरो होगा। बात समझ में आ रही है? ये फॉर्मूला तो इसका एक्चुअल फॉर्मूला ये होता है। अगर मैं इसके अंदर एक कंडीशन डाल दूं, if A plus B plus C are zero is zero, then A cube plus B cube plus C cube का मान होगा थ्री ए बी सी के बराबर। क्लियर है? क्लियर। अब इसको देखो, इस क्वेश्चन को देखो, ये इसका भी क्यूब है और इसका भी क्यूब है, इसका भी क्यूब है, तो इसका होल क्यूब बना दो इसको, इसको लिख दो P into Q minus R का होल क्यूब हो गया। इसको लिख दो Q into R minus P का होल क्यूब हो गया, और इसको लिख दो R into P minus Q का होल क्यूब हो गया। हो गया। अब इन तीनों को ऐड करके, इन तीनों को आप जोड़ के देखो, क्या इन तीनों का मान जीरो रहेगा? ये देखो, इससे कंपेयर करो, ये ए है, ये बी है और ये सी है। अब A plus B plus C, मतलब अगर इन तीनों का जोड़ सम आ रहा है तो ये किसके इक्वल होगा, इन तीनों के गुणनफल के तीन गुने के इक्वल होगा, थ्री टाइम्स के इक्वल होगा। तो इन तीनों को जोड़ो, इसको भी और, और आगे सोल्व करो आप, तो ये हो जाएगा P Q minus P R, sorry P Q minus P R का होल क्यूब प्लस ये हो जाएगा Q R minus P Q का होल क्यूब प्लस ये हो जाएगा P R minus Q R का होल क्यूब। इन तीनों को अपन जोड़ के देखते हैं। इन तीनों को जोड़ोगे देखो, ए का मान तो आपके पास क्या हो गया, ए का मान तो हो गया P Q minus P R, और बी का मान हो गया आपके पास Q R minus P Q, और सी का मान हो गया आपके पास P R minus Q R. अब इन तीनों को जोड़ो आप, A plus B plus C कितना हो रहा है, A plus B plus C, देखो इन तीनों को जोड़ेगे तो ये पी आर माइनस का है और ये पी आर प्लस का है, ये पी क्यू माइनस का है, ये पी क्यू प्लस का है, ये क्यू आर प्लस का, ये क्यू आर माइनस का। A plus B plus C का मान कितना आ गया, जीरो आ गया। A plus B plus C का मान कितना आ गया, जीरो आ गया। अब अगर इन तीनों का जोड़ जीरो आ रहा है तो इसका मतलब ये A cube plus B cube plus C cube क्या होगा, इन तीनों के गुणनफल के और इसके तीन गुने के होगा। तो ये क्या होगा, इसका आंसर क्या होगा, थ्री इंटू ये लिख दे, ये ना लिखकर ये लिख दे, ये होगा P into Q minus R into, into में रहेगा, इसको इंटू को ऐसे नहीं लिखेंगे, इंटू और यह होगा Q into R minus P और into R into P minus Q, ये आपका आंसर होगा इसका सॉल्यूशन। अब इसको देखो, इसका ऑप्शन देखो पी क्यू आर, इन तीनों को तो बाहर ले लिया, फिर होगा पहले इस ब्रैकेट को ले लो ऑर्डर के according, P minus Q, Q minus R, R minus P. तो इसमें दो ऑप्शन आपके सेट हो रहे हैं, तो ये और ये, तो इनमें से एक आएगा। तो यहाँ पे देखो P minus Q, Q minus R, R minus P, यहाँ पर P minus Q, R minus Q और आर माइनस पी, तो आपका ऑप्शन कौन सा आएगा, फोर्थ ऑप्शन आएगा। क्लियर है, क्योंकि यहाँ पर आर माइनस क्यू और आर माइनस पी, इनमें से कोई सा नहीं है, तो आपका आंसर आएगा फोर्थ, आपका इसमें फोर्थ आंसर आएगा। बात समझ में आ रही है, क्योंकि ऑर्डर सेट कर दो इसके, ये इसका आंसर तो एक्चुअल में ये है, अब आंसर की फॉर्म के अंदर सेट करना है तो इसका आंसर फोर्थ ऑप्शन आएगा। क्लियर है, फोर्थ ऑप्शन आएगा। बात क्लियर है, आसान सा क्वेश्चन है, आसान सा कॉन्सेप्ट है। क्लियर, नेक्स्ट क्वेश्चन करें। Which which of the following equation is not linear equation, निम्नलिखित में से कौन सा समीकरण रैखिक समीकरण नहीं है। रैखिक समीकरण क्या होता है, जिसमें आपके ग्राफ बनाने पर, जिस समीकरण का ग्राफ बनाओ तो एक सरल रेखा मिले, स्ट्रेट लाइन मिले। कोई भी इक्वेशन उसका अगर हम ग्राफ बनाए, ग्राफ ड्रॉ करें तो एक स्ट्रेट लाइन मिले, ठीक है। और स्ट्रेट लाइन उसी की मिलेगी जिसमें x की पावर, x या y की पावर मतलब वन होनी चाहिए, मतलब उस इक्वेशन की डिग्री वन होनी चाहिए, डिग्री वन होनी चाहिए। अब देखो इसमें x की पावर वन है तो फर्स्ट ऑप्शन तो लीनियर इक्वेशन है, सेकंड में भी x की पावर वन है, क्लियर है। थर्ड में एक्स स्क्वायर है, थर्ड में एक्स स्क्वायर आ रहा है, इसको हम सेट करें तो इसको इस तरीके से करते हैं ना, एक्स स्क्वायर माइनस का पाँच एक्स और ये इधर आके प्लस का होगा इक्वल टू छः। ये एक है क्वाड्रेटिक इक्वेशन है, ये एक द्विघात समीकरण है। इसका अगर आप ग्राफ बनाओगे तो स्ट्रेट लाइन नहीं मिलेगी, सरल रेखा एक ग्राफ नहीं आएगी। और इस फोर्थ का ऑप्शन चेक करें, इसका होल स्क्वायर करता है, एक्स स्क्वायर माइनस के चार एक्स और प्लस के चार इक्वल टू हो गया एक्स स्क्वायर प्लस आठ, एक्स स्क्वायर से एक्स स्क्वायर कट गया। ये अब आप चेक करो, अपने को इसका सॉल्यूशन से कोई मतलब नहीं, अपने को ये देखना है कि ये लीनियर है कि नहीं है, मतलब x की पावर एक आ रही है कि नहीं आ रही। तो x की पावर एक ही आ रही है, आ रही है भाई। और सॉल्यूशन करो, माइनस का चार एक्स और ये इधर आके माइनस आठ तो माइनस का चार। अभी x की पावर एक ही है इसके अंदर, x की मैक्सिमम पावर एक ही है, x की अधिकतम घात कितनी है, एक ही है। तो इसका अगर आप ग्राफ बनाओगे तो सरल रेखा मिलेगी। तो सरल रेखा इसके ग्राफ बनाओगे तो भी सरल रेखा बनेगा, सेकंड का बनाओगे तो भी सरल रेखा बनेगा, थर्ड का बनाओगे तो भी सरल रेखा बनेगा। आपके पास ऑप्शन हो गया, सॉरी फोर्थ का भी सरल रेखा, थर्ड, थर्ड एक द्विघात समीकरण है, क्वाड्रेटिक इक्वेशन है, इसका ग्राफ सरल रेखा नहीं होगा, तो ये एक लीनियर इक्वेशन नहीं है। क्लियर है, क्लियर है। नेक्स्ट क्वेश्चन करें।
If two line are intersect by a transversal, यदि दो रेखाएं एक तिर्यक रेखा को प्रतिच्छेद करती है, ठीक है, तब each pair of corresponding angle are so form, तब बने हुए संगत कोण युग्म क्या होगा। तो अब आपके दिमाग में आ रहा होगा संगत कोण तो हमेशा समान होते हैं, संगत कोण तो समान होते हैं, तो आपका आंसर आपका फर्स्ट दिया। लेकिन दिक्कत ये आ रही है कि आपको ये टू लाइन है, ये जो दो लाइनें हैं ये पैरेलल के लिए नहीं बोला हुआ कि दो लाइनों को एक तीसरी लाइन काट रही है। अब आपको ये थोड़ी बोला होगा कि वो दोनों लाइन पैरेलल है, तो संगत कोण आप कह नहीं सकते कि वो इक्वल होंगे। बात समझ में आ रही है? बात समझ में? अगर ये दो लाइन पैरेलल होती तब तो ये कोण और ये कोण इक्वल होगा, होगा, लेकिन ये दोनों लाइन पैरेलल हो ये बात आपको बोल नहीं रखी, ठीक है। कॉम्प्लीमेंट और सप्लीमेंट तो होने का सवाल ही नहीं है, तो इसका मतलब इसका आंसर आएगा नन ऑफ these आएगा कि कौन कौन सा होगा ये अपने को कंफर्म नहीं है, ठीक है। इक्वल तो होने का मतलब इक्वल तो तब ही होगा जब ये दोनों लाइनें पैरेलल हो, और ये दोनों लाइन आपको पैरेलल दे नहीं रखी। क्लियर है? बात समझ में आई? आसान है। इसका ऑप्शन आएगा फोर्थ। क्लियर? नेक्स्ट क्वेश्चन देखें। In the figure A B C D और ई एफ पैरेलल लाइन है और एक रिलेशन दे रखा है Y ratio Z equal to three upon seven, तो एक्स की वैल्यू बताओ, एक्स का क्या मान है, ठीक है। वाई और जेड का अनुपात दे रखा तीन बटे सात, तो एक्स का मान क्या होगा। अब थोड़ा सा एक इस डायग्राम में देख के आपको आइडिया लग रहा कि x plus y interior angle है, एक्स और वाई क्या है, इंटीरियर एंगल है, इन दोनों का सम कितना होगा, 180 होगा, को इंटीरियर एंगल, ठीक है। अंतःकोण है, अंतःकोणों का योग कितना होगा, इसके को इंटीरियर एंगल है तो इनका सम होगा 180 डिग्री। क्लियर है। और एक और बात करें, ये y है तो ये भी y होगा, vertical opposite angle, y plus z भी कितना होगा, 180 होगा। ये दोनों भी अब कोई इंटीरियर एंगल हो गए। बात समझ में आ रही है? बात समझ में आ रही है? Y प्लस जेड भी कितना होगा, 180 डिग्री होगा। लेकिन अब एक और दिक्कत है, एक थोड़ी सी और कॉन्सेप्ट यूज करें, x और z क्या इक्वल होंगे क्या, x और z भी इक्वल होंगे। क्यों? ये देखो, ये भी एंगल ये इसके इक्वल रहेगा, सॉरी ये एंगल इसके इक्वल रहेगा, ये वाला एंगल और ये वाला एंगल क्या होगा, इस इक्वल होगा, और ये फिर बन रहा है अल्टरनेटिव एंगल। तो आपके पास एक कॉन्सेप्ट पता है, x इक्वल टू क्या होगा, z होगा, तो जो z की वैल्यू होगी वही x की वैल्यू होगी, ठीक है। अब अपने को दे रखा है y अपॉन जेड, अपने को दे रखा है y upon z equal to कितना है, तीन बटे सात है, तीन बटे सात है। यहाँ से y की वैल्यू निकाल लो, y की वैल्यू क्या होगी, तीन जेड बटे सात, और ये y की वैल्यू आप इसमें रख दो, ये वाई की इसमें रख दो, तो रखो क्या होगा, तीन जेड बटे सात प्लस जेड बराबर एक सौ अस्सी। सात एलसीएम लो, सात एलसीएम लो, ये एलसीएम आ गया three Z plus seven Z equal to one eighty, और ये हो गया ten Z, ten Z upon seven equal to one eighty, zero से जीरो कैंसिल हो गया, तो जेड इक्वल टू होगा, ये क्रॉस मल्टीप्लाई होगा तो ये आएगा वन ट्वेंटी सिक्स, और जेड ही आपका एक्स के इक्वल है, तो इसका मतलब एक्स भी क्या होगा वन ट्वेंटी सिक्स, तो आपका ऑप्शन आएगा फर्स्ट, आपका फर्स्ट ऑप्शन आएगा। बात समझ में आ रही है? बात समझ में आ रही है? एक्स और जेड इक्वल होंगे क्योंकि ये वाला एंगल एक्स है तो ये वाला एंगल भी एक्स होगा, और ये दोनों एंगल कौन से बन रहे हैं, अल्टरनेटिव बन रहे हैं, एक्सटीरियर और अल्टरनेटिव एंगल, ये वाला एंगल और ये वाला एंगल इक्वल होगा तो ये भी क्या होगा, एक्स होगा, तो एक्स और जेड क्या होंगे, इक्वल होंगे। अब इस इक्वेशन से और इस इक्वेशन से, इन दो इक्वेशन को सोल्व करके वाई और जेड, वाई और जेड, वाई का तो अपने को जरूरत ही नहीं है ना, अपने को सिर्फ जेड जरूरत है, तो इन दोनों इक्वेशन से जेड का मान निकाल लिया और जेड का मान निकाला वही एक्स के बराबर होगा। क्लियर है? क्लियर है? आसान है? आसान है। नेक्स्ट क्वेश्चन करें। इन द फिगर एडी और ईडी, एडी यहाँ पे एडी नहीं ए बी आएगा, यहाँ पे क्या आएगा ए बी, ए बी पैरेलल है ईडी के, ए बी क्या है, ए बी पैरेलल है ईडी। डायग्राम से शो हो रहा है कि ए बी और ईडी दोनों क्या है, पैरेलल है, ठीक है। तो और ये वाला एंगल तीस डिग्री का है और ये वाला एंगल सत्तर डिग्री का है, तो एक्स का मान निकालो, एक्स का मान क्या होगा, ठीक है क्या, ये तीस का और ये सत्तर का, बिल्कुल सिंपल सा कॉन्सेप्ट है, आपको करना कुछ नहीं है, एक पैरेलल लाइन ड्रॉ कर दो इसके जो इन दोनों के पैरेलल हो, एक पैरेलल लाइन जो इन दोनों के पैरेलल ड्रॉ कर दो। अब आपको पता है ये और ये, इसका इसका योग एक सौ अस्सी होगा, इस कोण का और यहाँ से लेके यहाँ तक का इस कोण का योग एक सौ अस्सी होगा, तो यानी कि ये वाला कोण कितना होगा, तीस माइनस एक सौ अस्सी माइनस तीस, यानी कि ये वाला कोण होगा डेढ़ सौ का। क्लियर है। और इसका इसका योग भी, इसका इस कोण का योग भी कितना होगा, एक सौ अस्सी होगा, तो एक सौ अस्सी में से सत्तर माइनस करेंगे तो ये कितना होगा, एक सौ दस। अब ये पूरा कोण ही तो आपका एक्स है, तो इन दोनों को जोड़ेंगे तो एक सौ दस और कितने डेढ़ सौ, कितने आ गए, दो सौ साठ आ गए, तो आपका ऑप्शन आ गया थर्ड। क्लियर है? तो इस ऑप्शन, इसका आंसर होगा थर्ड ऑप्शन। बिल्कुल आसान सा कॉन्सेप्ट है, सिंपल सा कॉन्सेप्ट, यहाँ पे एडी की जगह एपी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर सिक्सटी वन है, in a figure line P O Q is a line, P O Q is a line, ray O R is perpendicular to the line P Q, ये ओ आर पी क्यू पर परपेंडिकुलर है, क्लियर है। O S is another line, line between O P and O R, O S एक अनदर लाइन है, तो इनमें से कौन सा रिलेशन ट्रू होगा, क्लियर है। मतलब ये एक रेखा है, ये एक रेखा है, इसमें ओ आर एक इस रेखा पर क्या लंबवत है और एक दूसरी ओ एस एक दूसरी किरण है जो इन दोनों के बीच में है, तब कौन सा रिलेशन होगा, ठीक है। तो आपको निकालना आर ओ एस, ये वाला कोण निकालना है, आर ओ एस ये वाला कोण निकालना है। तो इस कोण के लिए हम क्या करेंगे, इस एंगल के लिए हम करेंगे, एक तो ये वाला एंगल मेजर करेंगे, एक ये वाला, किसमें एक तो चाहिए क्यू ओ एस और एक है पी ओ एस, इन दोनों के बीच में रिलेशन देखना है। तो आप देखना क्यू ओ एस, ये क्यू ओ एस किसके बराबर होगा, ये एंगल कितना का 90 प्लस आर ओ एस होगा कि नहीं होगा। क्यू ओ एस ये पूरा कोण, क्यू ओ एस यहाँ से लेकर यहाँ तक का पूरा कोण, ये पूरा कोण यहाँ से लेकर यहाँ तक का कोण, ये किसका होगा, दिस प्लस दिस। तो ध्यान रखना, देखना angle Q O S equal to होगा 90 plus angle R O S, R O S होगा, ये होगा, क्लियर। नेक्स्ट है हम ये वाला निकाले P O S, P O S, ये पी ओ एस ये वाला एंगल क्या होगा, ये वाला एंगल ये होगा, ये पूरा एंगल कितने का 90 का, ये वाला एंगल कितने का है 90 का, 90 में से ये माइनस कर दे तो पी ओ एस आएगा नहीं आएगा। तो angle P O S, angle P O S बराबर होगा 90 माइनस आर ओ एस, ये होगा 90 माइनस आर ओ एस। अब आप क्या करो, इन दोनों को माइनस कर दो, इन दोनों इक्वेशन को माइनस कर दो, ये माइनस ये माइनस और ये प्लस, ये कैंसिल हो गया। अब ये होगा एंगल, ये माइनस करेंगे तो angle Q O S minus angle P O S equal to होगा one by two angle R O S होगा, सॉरी वन बाई टू नहीं टू आएगा, सॉरी वन बाई टू नहीं आएगा, यहाँ पे क्या आएगा टू आएगा। P O S equal to two into R O S होगा और ये टू वन बाई टू यहाँ आ जाएगा, ये टू नीचे आएगा वन बाई टू, तो आपका फर्स्ट ऑप्शन आ रहा है, तो इसका आंसर होगा फर्स्ट ऑप्शन। क्लियर है, क्लियर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, in the in the triangle ABC angle A equal to क्या है, बी प्लस सी है, और एंगल ए की वैल्यू क्या होगी। ट्राइंगल एबीसी में तीनों एंगल का सम होता है 180, ट्राइंगल एबीसी में तीनों एंगल का सम होता है 180 डिग्री। बी प्लस सी की जगह आप ए लिख दो, बी प्लस सी की जगह आप क्या लिख दो, ए लिख दो। Angle A plus angle A equal to होगा 180, ये होगा two into angle A equal to होगा 180, तो एंगल ए कितना होगा 90 डिग्री का होगा, एंगल ए कितना होगा 90 डिग्री का होगा। क्लियर है, क्लियर है, आसान है।
वन एट्टी, ये नाइन्टी होगा। बी प्लस सी की जगह मैंने क्या लिख दिया, एंगल ए, ये डबल हो गए, और एंगल ए कितना होगा, नाइन्टी डिग्री होगा। तो आपका ऑप्शन आएगा थर्ड, थर्ड ऑप्शन आएगा। क्लियर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, perimeter of isosceles right triangle is six plus three root two. Right isosceles right triangle की बात कर रहा है, तो थोड़ा ध्यान से देखना, एक आइसोस्केलस भी और राइट ट्रायंगल भी है, तो ये वाला ट्रायंगल ये वाला होगा। अगर ये साइड ए है तो ये साइड भी ए होगी और इसकी थर्ड साइड क्या होगी, बी होगी। एक तो आइसोस्केलस है और एक राइट ट्रायंगल भी है, एक ये राइट ट्रायंगल भी है। इसमें अगर हम पाइथागोरस थ्योरम यूज करें, पाइथागोरस थ्योरम क्या होगा, बी स्क्वायर इक्वल टू क्या होगा, A square plus A square होगा। पाइथागोरस थ्योरम, हाइपोटेनियस कर्ण का स्क्वायर लंब, लंब स्क्वायर प्लस आधार स्क्वायर, तो बी स्क्वायर इक्वल टू क्या होगा, टू ए स्क्वायर, बी क्या होगा, रूट टू ए, बी क्या होगा, रूट टू ए होगा, बी क्या होगा, रूट टू ए। क्लियर है। नेक्स्ट है, अब इसमें देखें पेरीमीटर, इसका पेरीमीटर क्या होगा, इन तीनों साइड होगा सम होगा, पेरीमीटर परिमाप होगा, इन तीनों साइड होगा योग होगा, इन तीनों साइड होगा योग क्या होगा, टू ए प्लस बी, और वो कितना है, six plus three under root two. ये अपने को दे रखा है, पेरीमीटर दे रखा है, तीनों साइड होगा योग दे रखा है। अब यहाँ पे बी का मान रखो, बी का मान कितना है, अंडर रूट टू ए, बी का मान रख दो तो two A plus under root two A equal to six plus under root तीन दो। इसमें से ए कॉमन ले लो, ए कॉमन ले लो तो क्या बच गया, दो प्लस अंडर रूट दो, और इसमें से तीन कॉमन ले लो आप, तीन कॉमन लोगे तो क्या होगा, दो प्लस अंडर रूट दो, तो दो प्लस अंडर रूट दो से दो प्लस अंडर रूट दो कैंसिल हो गया, ए की वैल्यू कितनी आ गई, तीन आ गई, ए की वैल्यू कितनी आ गई, तीन आ गई। ये क्लियर है। अब इसका एरिया, इसका क्षेत्रफल क्या होगा, one by two base into height, लेकिन इसका बेस और हाइट ये दोनों बनेंगे, बी का कोई रोल नहीं रहेगा, तो इसका एरिया क्या होगा, area one by two A into A, A into A, तो ए की वैल्यू कितनी है, तीन आई है, तो वन बाई टू नौ गुणा नौ, ये हो जाएगा eighty one upon two, eighty one upon two, sorry A की वैल्यू कितनी है, तीन है, ए की वैल्यू कितनी है, तीन है, ए की वैल्यू तीन है, तो तीन गुणा तीन ये हो जाएगा नाइन बाई टू, यानी कि फोर पॉइंट फाइव आंसर आएगा। नाइन बाई टू का मतलब फोर पॉइंट फाइव आंसर आएगा, तो इसका ऑप्शन आएगा फर्स्ट। क्लियर है, क्लियर। ये नाइन बाई टू हो गया, नाइन बाई टू यानी four by four upon two. Clear. Next question देखें, the length of AD is given figure, इस फिगर में एडी की लेंथ क्या होगी, ईसी चार है और एबी पाँच है, तो इसका हम एरिया निकालेंगे, क्षेत्रफल निकालेंगे। क्षेत्रफल होता है one by two base into height होता है, ठीक है। तो एक तो देखो इसका क्षेत्रफल ये होगा, अगर ये ईसी और एबी दे रखी है, ध्यान से देखना आप, ईसी और एबी, तो इसका क्षेत्रफल होगा एक बटे दो अगर ए बी बेस होगा तो ई सी हाइट होगी, होगी नहीं होगी? One by two base into height होता है, एक बटे दो base A B, A B दे रखा है अपना कितना है पाँच है, और into height, height E C, E C कितनी है चार है। ये तो हो गया एरिया, इस त्रिभुज का क्षेत्रफल यही होगा, इस त्रिभुज का क्षेत्रफल यही होगा। अब इस त्रिभुज का क्षेत्रफल हम इस तरीके से भी निकाल सकते हैं, अगर बीसी को मैं बेस ले लूं तो हाइट में क्या लूंगा, एडी लूंगा। समझ आ रही बात? बीसी को मैं ले लिया तो हाइट क्या लूंगा, एडी लेगा। और त्रिभुज का क्षेत्रफल आप किसी भी वे में निकालो हमेशा क्या आएगा, सेम आएगा। तो ये वाला क्षेत्रफल किसके होगा, one by two B C, B C कितनी है छः और हाइट क्या होगी एडी। बात समझ में आ रही है? वन बाई टू से वन बाई टू कैंसिल हो गया, क्लियर है? ये छः नीचे आएगा तो ए बी इक्वल टू कितना आएगा, बीस बटे छः यानी कि दस बटे तीन सेंटीमीटर। आपका आंसर होगा सेकंड। बात समझ में आई? मैंने क्या किया, एक बार एरिया निकाला, इसको आधार लिया और इसको ऊंचाई ली, एक बार तो आधार गुणा ऊंचाई, और एक बार इसको आधार लिया, इसको ऊंचाई ली, दोनों दोनों तरीके से मैंने क्षेत्रफल निकाला, दोनों को डिवाइड कर दिया, एरिया आ गया। क्लियर है? क्लियर। तो A B A D, sorry यहाँ पे ए डी ए डी है, ये क्या है यहाँ पे ए डी है, यहाँ पे ये क्या है A D, A D equal to ये आएगा। क्लियर है? आसान है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, area of equilateral triangle, area in equilateral triangle with side A unit, इसका एरिया होगा फर्स्ट ऑप्शन, फर्स्ट ऑप्शन आएगा। क्लियर है? इक्विलेटरल ट्रायंगल का एरिया होता है root three by four A square. Clear? तो इसका आंसर आएगा फर्स्ट ऑप्शन। नेक्स्ट क्वेश्चन करें, पेरीमीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखना, perimeter of triangular field is 450 and their side are in the ratio 13 ratio 12 ratio 5। त्रिभुज का परिमाप साढ़े चार सौ है और इसकी भुजाओं का अनुपात तेरह अनुपात पाँच बारह अनुपात पाँच है। जब भुजाएं तेरह अनुपात बारह अनुपात पाँच में, तो इसका मतलब आप थोड़ा सा आइडिया लगेगा, तेरह बारह पाँच का एक पेयर होता है, तेरह बारह पाँच का एक पेयर, इसका मतलब ये कौन सा त्रिभुज है, राइट एंगल ट्रायंगल है, समकोण त्रिभुज है। ध्यान से समझ रहे हो, समकोण त्रिभुज है। मैं इसका अगर आप डायग्राम बनाऊं तो ये ऐसा बनेगा, ये भुजा तो होगी बारह एक्स ले लो इसको, बारह एक्स, ठीक है, अनुपात में है, ये भुजा है तेरह एक्स और ये भुजा होगी पाँच एक्स। क्लियर है? इन भुजाओं का अनुपात देखो यही आ रहा है, तेरह अनुपात बारह अनुपात एक्स आ रहा है। क्लियर है? अब इसका पेरीमीटर मतलब इन तीनों का जोड़ कितना है, चार सौ पचास है, यानी कि तेरह एक्स प्लस बारह एक्स प्लस पाँच एक्स बराबर कितना है, चार सौ पचास। तो तेरह और बारह पच्चीस और पाँच तीस एक्स हो गए, ये हो गया तीस एक्स बराबर चार सौ पचास जीरो से जीरो कैंसिल हो गया, एक्स का मान कितना आ गया पैंतालीस बटे तीन कितना आ गया पंद्रह, पंद्रह आ गया, एक्स का मान पंद्रह आ गया। ठीक है, अब इनको पंद्रह से गुणा करेंगे तो भुजाई आ जाएगी, लेकिन अपने को भुजाई नहीं निकालनी, अपने को क्या निकालना है, देन एरिया ऑफ ट्रायंगल, इसका क्षेत्रफल निकालना है, क्षेत्रफल निकालना है। इसका क्षेत्रफल होगा one by two base into height, base कितनी है पाँच एक्स, हाइट कितनी है बारह एक्स। ये एंगल नाइन्टी डिग्री का होगा क्योंकि ये समकोण त्रिभुज होगा, बारह तेरह पाँच का एक पेयर होता है, जोड़ा होता है, तो इसका होगा बारह एक्स, क्षेत्रफल क्या होगा इसका बारह एक्स गुणा पाँच एक्स, एक्स का मान पंद्रह रख दो तो इससे कैंसिल हो गया छः, तो क्या होगा छः गुणा पाँच और एक्स का मान दो बार रखना है पंद्रह गुणा पंद्रह, ठीक है, ये हो गया तीस गुणा करेंगे तीस और ये होगा दो सौ पच्चीस, दोनों गुणा करेंगे तो तीन से गुणा करेंगे तो इसका ऑप्शन आएगा सेकंड, दोनों गुणा करते हैं आपका आंसर आ जाएगा। क्लियर है? क्लियर। तो बिल्कुल सिंपल सा क्वेश्चन है, यहाँ पे एक्स का मान आपको यहाँ से रखना है। क्लियर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, नेक्स्ट क्वेश्चन है rhombus shape has green grass eighteen cow to graze. एक समचतुर्भुज के खेत में गाय अठारह गाय चरने के लिए घास है। एक रोम्बस है, समचतुर्भुज है जिसकी चारों भुजाएं बराबर है। ठीक है, समचतुर्भुज इसकी चारों भुजाएं बराबर होगी, भुजाएं दे रखी है। If each side of rhombus is thirty metre, भुजाएं दे रखी है, सभी साइड है क्या है थर्टी मीटर है, ये भी थर्टी की है, ये भी थर्टी की है, ये भी थर्टी की है और ये भी थर्टी की है। और दे रखा है its longer diagonal is forty eight, longer diagonal is forty eight, ये फोर्टी एट का है longer diagonal. How much area to grass field will be each cow be getting. ठीक है, तो एरिया निकालना है, एक गाय कितना, मतलब एक गाय के लिए कितना भाग आएगा, कितना क्षेत्रफल आएगा। ठीक है, तो ये 48 है, तो इसका एरिया, इसका क्षेत्रफल निकालने के लिए फॉर्मूला होता है one by two D one D two. समचतुर्भुज का क्षेत्रफल फॉर्मूला होता है डी वन डी टू। तो हम करेंगे इसको भी मिलाएंगे, टोटल ये चौबीस की है, सॉरी कितने की है, डायगोनल कितना है तीस का है, तो ये कितने की हो गई चौबीस की हो गई, ये चौबीस की होगी और ये चौबीस की होगी। और एक कॉन्सेप्ट और होता है कि रोम्बस में, समचतुर्भुज में डायगोनल 90 डिग्री पर बाइसेक्ट करते हैं, तो ये वाला कोण कितने का होगा 90 डिग्री का होगा, ये वाला कोण कितने का होगा 90 डिग्री का होगा। क्लियर है? तो अब ये वाला कोण 90 डिग्री का होगा, जैसे पाइथागोरस थ्योरम लग जाएगी, ये वाला ये क्या होगा कर्ण होगा, हाइपोटेनियस होगा। तो ये वाली भुजा कैसे निकलेगी, ये वाली भुजा निकलेगी क्या बोलते हैं तीस का स्क्वायर माइनस क्या होगा, जैसे मान लो आप इसको नाम दे दो ए बी सी डी, इसको दे दो ओ, तो लगेगा O B square equal to लगेगा B C square minus O C square, B C square minus O C square. B C square कितना होगा, तीस का स्क्वायर माइनस ये होगा चौबीस का स्क्वायर। क्लियर? तो ये हो गया नौ सौ माइनस पाँच सौ छिहत्तर, ये कितना आएगा, ये आएगा तीन सौ चौबीस। यानी कि ओ बी कितनी होगी, अट्ठारह होगी। ओ बी कितनी होगी, अट्ठारह होगी। ओ बी कितनी हो गई, ये अट्ठारह हो गई। और ये टोटल कितनी हो गई, छत्तीस हो गई। टोटल कितनी हो गई, छत्तीस हो गई। अब इसका क्षेत्रफल क्या होगा, इसका क्षेत्रफल होगा D one D two, one by two D one D two. D one कितना आया, अड़तालीस, और ये कितना हो गया, छत्तीस, ये होगा इसका one by two D one D two, ये क्या होगा, इसका क्षेत्रफल होगा। अब ये तो क्या होगा, इसमें इस समचतुर्भुज में अट्ठारह गाय है। अब एक गाय कितना करती है तो इसमें छत्तीस, इसमें अट्ठारह का भाग और लगेगा। बात समझ में आ रही है? ये तो अड़तालीस सॉरी अट्ठारह गाय चढ़ने के लिए जगह है। अब अपने को तो एक गाय कितने की इसमें इसका इसका भाग और लगेगा। ये इससे कैंसिल हो गया दो बार, ये इससे कैंसिल हो गया दो, अड़तालीस आएगा। तो इसमें ऑप्शन में नहीं है, एक गाय का क्षेत्रफल अड़तालीस होगा, तो इसमें ऑप्शन नहीं है, तो इसमें ऑप्शन आएगा आपका डी ऑप्शन। क्लियर है? क्लियर। नेक्स्ट क्वेश्चन करें। Area of trapezium whose parallel side is this and other side is 15 and 15, तो इसका क्षेत्रफल क्या होगा? एक समलंब चतुर्भुज है, समलंब चतुर्भुज में दो साइडें पैरेलल होती है। समलंब चतुर्भुज दो साइडें, दो साइडें पैरेलल, उन पैरेलल दो साइडें क्या होती है, समांतर होती है, ऐसा होता है। ये कितने की है, ये है तेरह सेंटीमीटर की, और ये पच्चीस की है, ये पच्चीस की है, तो ये पच्चीस की है, तो इसका क्षेत्रफल निकालना है। और ये पंद्रह पंद्रह की है, ये दोनों साइडें कितने के बराबर है, पंद्रह पंद्रह की है, इसका क्षेत्रफल निकालना है। ठीक है, तो इसका क्षेत्रफल होता है one by two sum of parallel side into height, one by two sum of parallel side into height. Height निकालना सबसे बड़ी बात तो यहाँ पे सम ऑफ पैरेलल साइड हम इजीली निकाल सकते हैं, हाइट नहीं पता, तो हाइट इसकी ये होगी, ये होगी इसकी हाइट। ठीक है, और अगर हम इससे भी परपेंडिकुलर ड्रॉ करें तो ये भी हाइट होगी, ये हाइट होगी। अब ये देखो पच्चीस में ये क्या बन गया, एक आपका रेक्टेंगल बन गया, एक आयत बन गया। तो ये तेरह की है तो ये भी तेरह की होगी, और ये तेरह की है तो बच गए कितने टोटल, पच्चीस में से तेरह, तेरह गए तो बारह बच गए, तो छः छः की ये दोनों हो जाएगी, ये भी छः की होगी और ये भी कितनी की होगी, छः की होगी। अब इसमें पाइथागोरस थ्योरम लगा के हाइट निकाल लेंगे, पाइथागोरस थ्योरम लगा के हाइट निकालेंगे तो पाइथागोरस थ्योरम कैसे होगी, ये हाइट, ये हाइट क्या होगी, इसका स्क्वायर माइनस इसका square, H square equal to होगा पंद्रह का स्क्वायर माइनस छः का स्क्वायर, ये होगा दो सौ पच्चीस माइनस छत्तीस, दो सौ पच्चीस माइनस छत्तीस कितना आएगा, कि दो सौ पच्चीस माइनस छत्तीस कितना आएगा, एक सौ नवासी आएगा, एक सौ नवासी आएगा। तो हाइट क्या होगी, रूट होगा, रूट होगा, एच क्या होगा, रूट एक सौ नवासी। एक सौ नवासी को लिख सकते हैं नौ गुणा दो एक, ये हो गया तीन गुणा अंडर रूट इक्कीस, ये हो गई इसकी हाइट, ये इसकी हाइट हो गई, ठीक है। अब होता है इसका क्षेत्रफल क्या होता है, इसका एरिया क्या होता है, area one by two sum of parallel side, sum of parallel side कितनी है, तेरह प्लस पच्चीस और गुणा हाइट, हाइट कितनी है, तीन अंडर रूट इक्कीस, ठीक है। तो एक बटे दो, तेरह और पच्चीस कितने हो गए, अड़तीस, और ये हो गया तीन अंडर रूट इक्कीस, ये इससे कट गया उन्नीस, उन्नीस सत्तावन, सत्तावन अंडर रूट इक्कीस, ऑप्शन आ गया, सेंटीमीटर स्क्वायर आएगा सत्तावन अंडर रूट तीन, थर्ड ऑप्शन है इसका। क्लियर है, आसान सा कॉन्सेप्ट है, क्लियर। नेक्स्ट है sum of the length breadth depth of a cuboid. एक घनाभ है जिसकी लंबाई चौड़ाई और गहराई का योग उन्नीस है और विकर्ण पाँच अंडर रूट पाँच है, क्षेत्रफल निकालना है। एक तो आपको दे रखा है length plus breadth plus height या डेप्थ, वो तो उन्नीस दे रखा है, और एक आपको दे रखा है डायगोनल, इसका डायगोनल ये होता है root L square plus B square plus H square equal to है पाँच अंडर रूट पाँच, ये इसका डायगोनल है, ठीक है। क्षेत्रफल निकालना है इसका, क्षेत्रफल इसका क्या होता है घनाभ का, दो गुणा लंबाई two into L into B plus B into H plus L into H होता है, तो वो वाला निकालना है। तो इसका इसका होल स्क्वायर करो, इसका होल स्क्वायर क्या होगा, L square plus B square plus H square, root हट जाएगा, इसका स्क्वायर होगा पच्चीस और पच्चीस और अंडर रूट पाँच का क्या होगा पाँच, पच्चीस गुणा पाँच कितना होगा एक सौ पच्चीस, ये होगा एक सौ पच्चीस, ठीक है। और इसका भी होल स्क्वायर करना पड़ेगा, इसका भी दोनों साइड क्या करना पड़ेगा, होल स्क्वायर करना पड़ेगा। तो इसका होल स्क्वायर होगा L square plus B square plus H square plus two into L B, two L B two B A, two L B two B H plus two L H, इन तीनों में से टू कॉमन ले लिया, ये आ गया L B plus B H plus L H, और ये होगा तीन सौ इकसठ। अब इसका मान अपने को दे रखा है एक सौ पच्चीस है, एक सौ पच्चीस प्लस, अब आप थोड़ा सा आइडिया लगाओ तो ये ही घनाभ का क्षेत्रफल होता है, पृष्ठीय भाग का क्षेत्रफल। ये क्या हो गया आपका एरिया हो गया, ये ही आपको निकालना है। और ये कितना हो गया तीन सौ इकसठ, क्षेत्रफल क्या होगा तीन सौ इकसठ माइनस एक सौ पच्चीस, तीन सौ इकसठ में से एक सौ पच्चीस गए तो कितना आएगा? 236। तो आपका ऑप्शन हो गया थर्ड। क्लियर है? क्लियर। इस तरीके से आप इस क्वेश्चन को सोल्व करोगे। नेक्स्ट क्वेश्चन करें। Sphere and cube have same surface area. Sphere और क्यूब का सरफेस एरिया सेम है, तो स्फीयर का सरफेस एरिया तो होता है फोर पाई आर स्क्वायर और सेम सरफेस एरिया इसका होता है four A square, sorry six A square. Cube का सरफेस एरिया होता है सिक्स ए स्क्वायर। क्यूब का मतलब घन का, गोले का सरफेस, गोले का पृष्ठीय क्षेत्रफल होता है फोर पाई आर स्क्वायर और घन का होता है सिक्स ए स्क्वायर। ठीक है। The ratio volume of sphere to that volume, इसका वॉल्यूम होता है, स्फीयर का होता है चार बटे तीन पाई आर क्यूब बटे इसका किसका, क्यूब का होता है ए क्यूब। इन दोनों का अनुपात पूछ रहा है। एक तो ये दोनों बराबर दे रखे हैं और इन दोनों का अनुपात क्या होगा ये पूछ रहा है। ठीक है, तो यहाँ से आप आर अपॉन ए का मान निकालना पड़ेगा, आर अपॉन ए का मान निकालना पड़ेगा। तो ये कट रहा है दो बार और ये कट रहा है तीन बार, तो ये हो जाएगा दो पाई आर स्क्वायर बराबर क्या होगा तीन ए स्क्वायर। यहाँ पे होगा R square upon A square बराबर होगा तीन अपॉन दो पाई, तीन अपॉन दो पाई। तो आर अपॉन ए का मान कितना होगा तीन अपॉन दो पाई का रूट, ये हो गया आर अपॉन ए। और ये मान यहाँ रखो, इसको हम सोल्व करेंगे चार बटे तीन पाई और ये हो गया आर अपॉन ए का होल क्यूब हो गया, ये आर अपॉन ए का होल क्यूब है, R cube upon A cube मतलब आर अपॉन ए का whole cube, R upon A का मान ये रख देते हैं, ये रखें चार पाई बटे तीन, इसका क्यूब करना है मतलब आर अपॉन इसका क्यूब करना है, तो इसका एक बार स्क्वायर करेंगे तो क्या बोलते हैं इसका रूट हट जाएगा और एक ये का ये आ जाएगा। इसका क्यूब क्या होगा, इसका क्यूब ये होगा तीन बटे दो पाई और ये रूट के अंदर तीन बटे दो पाई, ये इसका रूट क्यूब होगा। एक बार तो पूरी पावर लग जाएगी, एक बार आधी पावर लग जाएगी। अब इसको सोल्व करते हैं, तीन से तीन कट गया, दो पाई से ये कट गया दो बार, यहाँ कुछ नहीं बचा, यहाँ पे बच गया दो, ये हो जाएगा तीन बटे दो पाई। ठीक है, इस दो को अंदर ले जाओ चार हो जाएगा, दो को अंदर ले जाओ चार हो जाएगा, तो ये रूट के अंदर हो जाएगा चार गुणा तीन बटे दो पाई, ये इससे कैंसिल हो गया दो बार, तो कितना हो गया ऊपर रूट छः, नीचे हो गया पाई, रूट छः बटे पाई, रूट छः बटे रूट पाई, सेकंड ऑप्शन आ गया। क्लियर है? इस तरीके से आप सेपरेटली सोल्व करो दोनों को। नेक्स्ट क्वेश्चन करें, volume of cube is numerical, volume of a cube is numerically equal to the sum of its edge.
एक क्यूब है, एक घन है, उसमें कितने किनारे होते हैं? उसमें टोटल बारह किनारे होते हैं। एक रूम है, रूम के अंदर आप जज करो कि टोटल कितने किनारे हैं, टोटल बारह है। चार सामने वाली फेस पे, चार इस पे, आठ, और फिर बाद में नौ, दस, ग्यारह और बारह, टोटल बारह होंगे। तो वॉल्यूम घन का आयतन होता है ए क्यूब। घन का आयतन क्या होता है? ए क्यूब। है ना, घन का आयतन उसके किनारों के योग के बराबर है। घन का आयतन क्या है? घन का आयतन होता है ए क्यूब, उसके किनारों के योग के बराबर। किनारे होते हैं उसके बारह ए। अगर एक किनारा ए का है तो टोटल बारह किनारे होते हैं एक कमरे में। एक कमरे में टोटल बारह कोने होते हैं, बारह किनारे होते हैं, तो बारह ए के बराबर है। तो यहाँ से क्या आ गया? ए स्क्वायर बराबर कितना आ गया? बारह आ गया। ठीक है, तो what is the total surface area of square unit? Total surface area घन का टोटल सरफेस एरिया होता है six A square. Total surface area, total surface area वो होता है सिक्स ए स्क्वायर। ए का मान रख दो, ए स्क्वायर का मान ही रख दो, छः गुणा बारह, बारह छः बहत्तर। इसका ऑप्शन आएगा फोर्थ। क्लियर है? क्लियर, फोर्थ ऑप्शन आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन करें। Three coin are tossed simultaneously, तीन कॉइन फेंकते हैं, गेटिंग एटलीस्ट टू हेड। जब तीन कॉइन फेंकते हैं तो टोटल आउटकम होते हैं आठ। वो आठ ऐसे होते हैं, टोटल आउटकम होता है टू की पावर थ्री, वो होता है आठ। टोटल आउटकम कुल परिणाम आठ होंगे। वो आठ कुल परिणाम क्या क्या होंगे? वो ये होंगे, H H H H H T H T H H T T T H H T H T T T H और टी टी टी। ये टोटल आठ परिणाम होते हैं। क्लियर है? एक इन चीज को लिखने का तरीका इस तरीके से रहेगा ताकि आप कभी नहीं भूलोगे। इधर रखना है H T H T H T H T, फिर इधर दो बार एच दो बार टी, दो बार एच दो बार टी, चार बार एच चार बार टी, एक भी रिपीट नहीं होगा और कभी गलती नहीं होगी। अब बोल रहा है probability of getting at least two head, कम से कम दो हेड होने चाहिए, दो से कम नहीं होने चाहिए। इसमें दो से ज़्यादा है, एक तो ये आएगा इसमें, इसमें कम से कम दो तो हो सकता है लेकिन दो से कम नहीं होने चाहिए। ये भी आएगा इसके अंदर, ये भी आएगा, इसमें दो हेड है, इसमें एक नहीं, ये नहीं आएगा, ये आएगा, इसमें एक हेड है ये भी नहीं आएगा, इसमें एक हेड है ये भी नहीं आएगा, इसमें एक भी हेड नहीं है ये नहीं आएगा। टोटल कितने हो गए? चार हो गए। तो प्रोबेबिलिटी होगी favourable outcome upon total outcome, कितना आएगा? वन बाई टू। ऑप्शन है फोर्थ। क्लियर है? क्लियर।
नेक्स्ट है probability for a randomly selected number out of 1 to 25 to be a prime number. अभाज्य संख्या का चयन करना है, एक से लेकर 25 तक कुल अभाज्य संख्या कितनी होगी। तो अभाज्य संख्या में देखो अपन पता करें, दो, देखो एक तो होगी दो, दो होगी, तीन होगी, चार, पाँच, पाँच होगा एक, छः, सात, आठ, आठ भी नहीं होगा, नौ भी नहीं होगा, दस भी नहीं होगा, ग्यारह होगा, बारह नहीं होगा, तेरह, चौदह नहीं होगा, पंद्रह नहीं होगा, सोलह नहीं होगा, सत्रह, उन्नीस, बीस, इक्कीस नहीं होगा, बाईस भी नहीं होगा, तेईस, चौबीस, पच्चीस नहीं होगा। तो हो गए तीन, तीन छः, तीन तीन नौ, नौ बटे पच्चीस। प्रोबेबिलिटी होगी नौ बटे पच्चीस होगी। अभाज्य संख्या है, एक से लेकर पच्चीस तक ये अभाज्य संख्या है, तो प्रोबेबिलिटी होगी नौ बटे पच्चीस। नेक्स्ट क्वेश्चन है अपने पास कि mid value of the class interval is 42, वर्ग अंतराल का मध्य मान बयालीस है और क्लास साइज, क्लास की साइज कितनी है, टेन है, ठीक है। तो अपर लिमिट और lower limit of class are, तो लोअर लिमिट और अपर लिमिट, तो अपने पास मिड वैल्यू कितनी है, 42 है, तो और इसकी साइज टेन है, इसका मतलब फाइव आगे होगा और फाइव पीछे होगा, तभी तो 42 मिड पॉइंट होगा। तो इसका मतलब आपको इसमें फाइव ऐड करना है और फाइव माइनस करना है। आपको इसमें क्या करना है, फाइव माइनस करना है। तो ये कितना हो गया, 47 हो गया, और ये कितना हो गया, 37 हो गया। और इनका इंटरवल टेन का, इनका गैप कितना है, टेन का ही है, क्लियर है। और आप वैसे भी अब अगर आप देखो तो मिड वैल्यू निकालते कैसे हैं, दोनों को ऐड करके टू से डिवाइड करो, तो इन दोनों को ऐड करेंगे forty eighty four upon two, forty two ही आएगा, ठीक है। तो इसकी अपर लिमिट, अपर लिमिट तो होगी 47 और लोअर लिमिट होगी 37, तो इसका आंसर होगा फर्स्ट ऑप्शन, क्लियर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है average value of the median and mode. In median, इन संख्याओं का मीडियन और इन संख्याओं का मोड का एवरेज क्या होगा। ये बोला इन संख्याओं का माध्यिका निकालनी है और इन संख्याओं का बहुलक निकालना है, फिर उन दोनों का औसत निकालना है। औसत, दो संख्याओं का औसत कैसे निकालता है, दोनों को जोड़ के दो का भाग देते हैं, क्लियर है। तो इनका मीडियन निकालना है, इनका मीडियन निकालने के लिए हम इसको क्या करते हैं, आरोही क्रम में असेंडिंग ऑर्डर में लिखते हैं। असेंडिंग ऑर्डर में लिखो तो इसमें सबसे छोटा नंबर है दो, फिर है तीन, फिर है चार, पाँच नहीं है, छः, सात दो बार है, और फिर है आठ, तीन तीन छः एक सात, तीन तीन छः एक सात। अब इनका मीडियन, इनका मीडियन निकाला, जो बीच में आ रहा है वही मीडियन होगा। तो मीडियन कितना होगा इसका, छः होगा। और बहुलक, इनका बहुलक कैसे निकालना है, मोड कैसे निकालते हैं, हाईएस्ट फ्रीक्वेंसी, कौन कितनी बार आ रहा है, हाईएस्ट फ्रीक्वेंसी। तो इनका बहुलक है नौ तीन बार आ रहा है, नौ तीन बार आ रहा है, तो क्या होगा इसका मोड क्या होगा, नौ होगा। नौ ज्यादा बार आ रहा है, जो जितनी ज्यादा बार आएगा वही बहुलक होता है, मोड होता है, ठीक है। अब इनका एवरेज निकालना है, तो इनका एवरेज कैसे निकलेगा, six plus nine upon two, fifteen upon two कितना आएगा, सेवन पॉइंट फाइव। इसका ऑप्शन आएगा थर्ड। बात समझ में आ रही है? पहले तो इनका मीडियन, मीडियन तो निकलता है, आप जो भी नंबर है उनको असेंडिंग ऑर्डर में लिख दो, जो बीच में आ रहा है वही मीडियन होगा। मोड कैसे निकलता है, जो ज्यादा बार आ रहा है वही मोड होगा, हाईएस्ट फ्रिक्वेंसी ही मोड होता ही, ठीक है। तो इसका ऑप्शन ये होगा। नेक्स्ट है टू एक्स वाई और जे, टू एक्स और वाई का मीन है आठ, और तो इनका मीन क्या होगा, तो मीन कैसे निकालते हैं, तीनों को ऐड करते हैं, दो प्लस एक्स प्लस वाई बटे तीन बराबर कितना है, आठ है। तो ये क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे, चौबीस दो एक्स प्लस वाई बराबर कितना होगा, चौबीस, और इधर जाके माइनस का हो जाएगा, तो एक्स प्लस वाई का मान कितना आ गया, बाईस आ गया। एक्स प्लस वाई का मान कितना आ गया, बाईस आ गया। अब बोल रहा है the mean of, इन तीनों का मीन निकालना है, इन तीनों का मीन निकालना है, तो एक्स प्लस वाई प्लस आठ बटे तीन, मीन ऐसे निकलेगा इन तीनों का। और एक्स प्लस वाई की जगह आप रख दो बाईस, एक्स प्लस वाई की जगह आप क्या रख दो, बाईस प्लस आठ बटे तीन, ये हो गया तीस, तीस बटे तीन कितना आएगा, दस आएगा, तो इसका ऑप्शन आएगा दस। क्लियर है, इनका मीन होगा दस। क्लियर। नेक्स्ट है mean of x plus one upon x का मीन है एक्स, कैपिटल एक्स है। मीन कैसे निकालते हैं, दोनों को ऐड करके टू से डिवाइड करेंगे, वो कितना है, कैपिटल एक्स है। तो यहाँ से आप इसको सोल्व कर लो, x plus one upon x equal to क्या होगा, टू ऑफ कैपिटल एक्स, एक तो ये आ गया। फिर आपको बोल रहा है x square plus one upon x square का मीन क्या होगा, x square plus one upon x square का माध्य क्या होगा। तो माध्य कैसे निकालते हैं, वही दो का भाग देंगे, इसका मान निकालना है, ठीक है, ये होगा माध्य। तो इसका होल स्क्वायर कर दो, अपने को इसका मान निकालना है, इसका होल स्क्वायर कर दो, इसका होल स्क्वायर कर दो दोनों साइड। तो इसका होल स्क्वायर क्या होगा, x square plus one upon x square plus गुणा का दुगुना टू इंटू एक्स और वन अपॉन एक्स बराबर होगा फोर एक्स स्क्वायर। ये दोनों कट गए, x square plus one upon x square का मान होगा फोर एक्स स्क्वायर माइनस दो, ये होगा। और ये मान आप यहाँ रख दो, ये मान आप यहाँ रख दो, तो क्या होगा, फोर एक्स स्क्वायर माइनस दो बटे दो, दो का भाग लगाओ तो होगा दो एक्स स्क्वायर माइनस एक, इसका ऑप्शन होगा आपका थर्ड, थर्ड ऑप्शन होगा। क्लियर है? आसान सा क्वेश्चन है, आसान सा कॉन्सेप्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है The median of the observation arrange in ascending order is 24, find the value of x. इनको आप असेंडिंग ऑर्डर में किया हुआ है, अरेंज किया हुआ है, वो तो इनका माध्य, इनका माध्य कितना है, चौबीस है। माध्यिका, माध्यिका मतलब माध्यिका कितनी है, चौबीस है। तो x का मान क्या होगा, तो जो बीच में आएगा वही माध्यक होता है। क्लियर है? तो ये है। अब देखो इसमें बीच में कौन कौन आ रहा है, यहाँ से हमने चार छोड़ दिए, यहाँ से हमने एक दो तीन चार छोड़ दिए, तो ये बीच में दो आ गए, ये दोनों बीच में आ गए। अगर बीच में दो आ जाते हैं तो फिर माध्यक, माध्यक कैसे निकालते हैं, मीडियन कैसे निकालते हैं, दोनों को जोड़ के दो का भाग देना है। तो माध्यिका क्या होगी, x प्लस दो प्लस एक्स प्लस चार बटे दो बराबर कितना दे रखा है आपको, चौबीस दे रखा है। बराबर कितना दे रखा है, चौबीस। तो x और x कितने हो गए, दो एक्स प्लस छः, और ये बराबर कितना हो जाएगा, ये अड़तालीस हो जाएगा, ये उधर जाके अड़तालीस हो जाएगा, ये इधर जाएगा माइनस का हो जाएगा, दो एक्स बराबर अड़तालीस माइनस छः बयालीस, तो एक्स बराबर क्या होगा, इक्कीस। एक्स बराबर क्या होगा, इक्कीस होगा। क्लियर है? तो इसका ऑप्शन होगा फर्स्ट ऑप्शन। क्लियर, एकदम आसान सा है। नेक्स्ट है अट्ठाईस की घात एक बटे तीन क्यूब रूट है, और इसकी घात है एक बटे पाँच, एक सौ अट्ठाईस, एक सौ अट्ठाईस की घात एक बटे तीन, तो दो की घात छः होता है, दो की घात पाँच छः, दो की घात छः चौंसठ चौंसठ, दो की घात सात, ये हो जाएगा दो की घात सात हो जाएगा। एक सौ अट्ठाईस को लिखेंगे दो की घात सात, दो की घात सात की घात कितनी है, एक बटे तीन है, बटे दो की घात कितनी है, पाँच छः, दो की घात कितनी है, छः, उसका मान कितना है, एक बटे पाँच है। तो ये हो गया दो की घात सात बटे तीन माइनस छः बटे पाँच, ये छः बटे पाँच हो गई, ऊपर जाके माइनस में हो गई। तो कितने हो गए, लघुत्तम लेंगे पंद्रह, दो की घात कितनी हो गई पंद्रह, लघुत्तम लेंगे इसमें तो पैंतीस माइनस अट्ठारह, अठारह अठारह छत्तीस सत्रह आ गए। दो की घात कितनी हो गई, सत्रह बटे पंद्रह, सत्रह बटे पंद्रह। ठीक है, अब कौन सा ऑप्शन सेट हो रहा है, पहला तो नहीं आएगा, दूसरा भी नहीं आएगा, तीसरा चेक करते हैं, चौथा भी नहीं आएगा, तीसरा चेक करते हैं। इसको लिखेंगे दो की घात, इसको लिखेंगे दो की घात दो और एक बटे पंद्रह, ऐसा आएगा। दो की घात चार को लिख दिया, दो का स्क्वायर, घात पर घात होती है, पावर पर पावर होती है, मल्टीप्लाई होगी। तो ये हो गया दो इंटू दो की घात दो बटे पंद्रह, आधार समान है, बेस सेम है, तो पावर क्या होगी, ऐड होगी। इसकी पावर कितनी है, एक है, तो ये होगा दो की घात एक प्लस दो बटे पंद्रह, लघुत्तम लेंगे पंद्रह और दो सत्रह, ये कितना होगा, दो की घात सत्रह बटे पंद्रह। तो आपका ऑप्शन आएगा इसका थर्ड ही। क्लियर है? तो इसको इस तरीके से सोल्व करना है। हाँ, पॉलिनोमियल है डिविजिबल बाय, ये पॉलिनोमियल दे रखा है divisible by two, x plus two, x plus one और एक्स प्लस टू में ये किससे डिवाइड होगा आपको ये बताना है। तो इसमें हम डिवाइड करके नहीं देखेंगे, हम इसमें क्या करेंगे, अगर ये इससे डिवाइड होता है तो ये इसका एक फैक्टर होता है, ये इसका एक गुणनखंड होता है। तो इसका मतलब x प्लस वन को जीरो करते हैं तो x की वैल्यू माइनस वन आएगी, और x प्लस टू को जीरो करते हैं तो x की वैल्यू माइनस टू आएगी। अगर वन और माइनस सॉरी माइनस वन और माइनस टू रखने पर, माइनस वन और माइनस टू रखने पर अगर इस पॉलिनोमियल की वैल्यू जीरो हो गई तो इसका मतलब वो इससे डिवाइड होगा। बात समझ में आ रही है? अगर इस पॉलिनोमियल की वैल्यू जीरो हो गई तो इसका मतलब वो इससे डिवाइड होगा। तो मैं रख रहा हूँ एक्स की जगह माइनस वन रख रहा हूँ, पहले पी माइनस वन का मान निकाल रहा हूँ। पी माइनस वन का माइनस वन कहाँ से आया? इनमें ये तो मेरे पास दो ही गुणनखंड है, एक्स प्लस वन को जीरो करना है तो एक्स की वैल्यू माइनस वन आ गई। मतलब ये इसका डिवाइड होगा कि नहीं होगा? अगर इसकी पी माइनस वन की वैल्यू जीरो आ गई तो इसका मतलब डिवाइड होगा, डिवाइड होगा तो इसका एक गुणनखंड है, इसका एक फैक्टर है, ठीक है। तो चलो करो, माइनस वन की पावर चार प्लस चार गुणा माइनस वन का क्यूब प्लस पाँच गुणा माइनस एक और प्लस आठ। माइनस वन की पावर चार का मान एक होता है, इसका मान माइनस एक होता है, तो ये कितना हो गया माइनस चार, इसका मान माइनस पाँच और प्लस आठ, आठ एक नौ तो प्लस के, ये हो गया नौ माइनस नौ, जीरो आ गया। इसका मतलब x प्लस वन से डिवाइड होगा, x प्लस वन से तो डिवाइड होगा। अब x प्लस टू का भी बात करना है, x प्लस टू का भी बात करना है, तो इसका मतलब आप निकालोगे, आप निकालोगे p माइनस टू का मान। अगर इसका मान जीरो आता है तो इसका मतलब उससे डिवाइड होगा, तो क्या होगा माइनस टू की घात चार, चार गुणा माइनस टू की घात तीन, पाँच गुणा माइनस टू और प्लस आठ, ये हो गया सोलह, प्लस का होगा, ये माइनस का होगा क्योंकि माइनस आठ होगा, माइनस आठ होगा तो माइनस आठ ये हो जाएगा आठ चौक बत्तीस होगा, ये होगा माइनस दस और प्लस आठ, तो ये तो माइनस के बयालीस है और ये सोलह और आठ कितने चौबीस है, जीरो नहीं आ रहा, ये क्या आ रहा है नॉट इक्वल टू जीरो आ रहा है, इसका मतलब इससे डिवाइड नहीं होगा। एक्स प्लस वन से तो होगा लेकिन एक्स प्लस टू से डिवाइड नहीं होगा। तो divisible by x plus one but not divisible by x plus two, third option आएगा। क्लियर है? थर्ड ऑप्शन आएगा इसका।
नेक्स्ट है A plus B plus C zero है तो इसका मान क्या होगा? क्लियर है? तो बिल्कुल आसान है, इसमें आप ए बी सी लघुत्तम ले लो। ए बी सी लघुत्तम ले लो तो इसमें बी सी और ये ऊपर जाके क्या हो जाएगा ए क्यूब, ये क्या होगा बी क्यूब और ये क्या होगा सी क्यूब। अभी मैंने आपको थोड़ी देर पहले बताया था अगर A plus B plus C zero होता है तो A cube plus B cube plus C cube का मान होता है three A B C. Clear है? क्लियर है? तो इसकी वैल्यू हो गई ऊपर वाले की three A B C upon A B C, ये कैंसिल हो गया, आंसर आ गया थ्री, फोर्थ ऑप्शन। क्लियर है? क्लियर है? नेक्स्ट है X square plus Y square, तो क्या होगा, इसका क्या रिलेशन होगा? तो इसमें फॉर्मूला लग रहा है A plus B plus C का होल स्क्वायर बन रहा है। थोड़ा ध्यान से देखें तो A plus B plus C का होल स्क्वायर बन रहा है, तो ध्यान से देखें कैसे होगा। एक्स और जेड तो क्या है, दोनों प्लस के है। एक्स और वाई में एक माइनस का है और वाई और जेड में भी एक माइनस का है, इसका मतलब माइनस का कौन हुआ, वाई हो गया। एक्स और जेड का गुणनफल क्या आ रहा है, प्लस में आ रहा है। वाई और जेड में से एक माइनस का होगा, या तो वाई माइनस का होगा जेड माइनस का होगा, और एक्स और वाई में भी एक माइनस का होगा, तो इसका मतलब माइनस में कौन हो गया, वाई हो गया, क्योंकि इनका गुणनफल आ रहा है, माइनस हो रहा है। इसको हम ऐसे लिखेंगे एक्स स्क्वायर, इसको लिखेंगे हम टू वाई का होल स्क्वायर, इसको लिखेंगे हम थ्री जेड का होल स्क्वायर प्लस इसको लिखेंगे टू इंटू, इसको ले एक्स, वाई माइनस का होगा, इसको लिख दें माइनस टू वाई हो गया, ये माइनस का चार एक्स वाई आएगा, प्लस ये हो जाएगा टू इंटू वाई जेड है ना, वाई के साथ है दो वाई, ये होगा माइनस का दो वाई, वाई माइनस का होगा माइनस का दो वाई, माइनस का दो वाई और आएगा जेड के साथ कितना तीन जेड, ये तीन जेड प्लस का होगा, इसको गुणा करो तीन दूना छः दूना बारह आ गया, और प्लस आएगा two into X Z, X के साथ है एक्स और जेड के साथ है तीन जेड। अब ये टू वाई माइनस का हो रहा है तो इसका मतलब यहाँ पर भी माइनस का आएगा, यहाँ पर भी क्या आएगा माइनस का आएगा। बाकी इस पूरी को सोल्व करने पर ये ही इक्वेशन आती है, इस पूरी को सोल्व करने पर ये वाली इक्वेशन ही आती है। इसका मतलब ये क्या होगा, A square plus B square plus C square plus two A B plus two B C plus two C A, तो ये किसका होता है, A plus B plus C का होल स्क्वायर के इक्वल होता है।
क्लियर है? तो इसको हम इस तरीके से एडजस्ट करेंगे। तो ये किसके इक्वल होगा, x minus two y plus three z के होल स्क्वायर के इक्वल होगा। और ये किसके बराबर है, जीरो के बराबर है। ये किसके बराबर है, जीरो के। इसका स्क्वायर रूट ले लो, स्क्वायर रूट लेंगे तो x minus two y plus तीन जेड बराबर क्या है, एक्स है, सॉरी जीरो है, बराबर क्या है, जीरो है। तो आपका ऑप्शन कौन सा आ रहा है, फर्स्ट आ रहा है। एक्स इक्वल टू क्या आएगा, ये दो वाई उधर गए प्लस का हो गया और ये तीन जेड उधर गए माइनस का हो गया, फर्स्ट ऑप्शन आ रहा है। क्लियर है? क्लियर। तो A plus B plus C का होल स्क्वायर लगेगा। One of the factor A cube plus B cube plus C cube plus three A B C, same concept लग रहा है, सेम कॉन्सेप्ट लग रहा है, अभी बताया था आपको। अगर A plus B plus C equal to zero होता है तो A cube plus B cube plus C cube का मान कितना होता है, थ्री ए बी सी होता है, ये आपको बताया हुआ है। क्लियर है? तो ये होगा। तो इसको हम इस तरीके से सेट करेंगे, कैसे होगा, ए प्लस टू बी का होल क्यूब, ये होगा टू ए माइनस सी का होल क्यूब। इसमें इस माइनस की जगह प्लस से एडजस्ट करना पड़ेगा, तो इस माइनस को आप अंदर ले जाओ, क्योंकि माइनस वन का क्यूब क्या होता है, माइनस माइनस वन का क्यूब माइनस वन होता है, तो ये माइनस अंदर जाएगा तो ये minus A minus two C हो जाएगा, minus A minus two C हो जाएगा। इसको ऐसे लिखेंगे माइनस ए और माइनस टू सी का होल क्यूब, ठीक है, हो गया। और आगे जो भी है, ठीक है, आगे जो भी है, आगे जो भी है, ठीक है। अब आप इन तीनों को जोड़ो, देखिए जीरो आ रहा है क्या, मतलब आगे भी लिख देते हैं, चलो क्या होगा, ये माइनस भी इसके साथ एडजस्ट कर देंगे तो क्या होगा, माइनस का तीन ए प्लस टू बी और ये होगा टू ए माइनस सी, और ये माइनस इसके साथ एडजस्ट कर दे, minus A minus two C, ठीक है। ये आ गया A cube plus B cube plus C cube minus three A B C, ठीक है। तो आप इन तीनों को ऐड करके देखो, A plus B plus C क्या होगा, A plus B plus C zero आ रहा है क्या, तो A plus B plus C यानी कि ए प्लस टू बी और plus two A minus C minus A minus two C, तो ए से कट गया, तो ये हो गया टू ए और ये बी कितना होगा, प्लस का टू बी और माइनस का थ्री सी हो गया। क्लियर है? तो आपको ऑप्शन हो गया थर्ड, फर्स्ट ऑप्शन हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है point zero comma minus two lie, तो जीरो कोमा का एक्स कोऑर्डिनेट जीरो है तो वाई कोऑर्डिनेट की वाई कोऑर्डिनेट माइनस टू दे रखा है, तो इसका ऑप्शन आएगा थर्ड, थर्ड ऑप्शन आएगा। वाई एक्सिस पर होगा ना, एक्स कोऑर्डिनेट जीरो होता है तो वाई एक्सिस पर क्या होगा, एक्स कोऑर्डिनेट जीरो होता है तो वो पॉइंट क्या होता है, वाई एक्सिस पर लाई करता है। क्लियर? तो थर्ड ऑप्शन आएगा इसका। Sum of the distance, next question है, sum of the distance from the X axis and Y axis. एक पॉइंट दे रखा three comma minus five, three comma five, ये पॉइंट है थ्री कॉमा फाइव, तो इसकी ये डिस्टेंस तो कितनी है, थ्री है, और ये डिस्टेंस कितनी है, फाइव है। इन दोनों का सम पूछ रहा है, इन दोनों का योग पूछ रहा है, तो योग कितना आएगा, एट आएगा। तो ऑप्शन क्या होगा, फोर्थ होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, distance between the origin, distance between the ordinate, ordinate और अबेसिस का, तो ये कितना है, माइनस टू है, दोनों माइनस टू माइनस टू है, ऑर्डिनेट और अबेसिस दोनों माइनस टू है। डिफरेंस बिटवीन, इसके और ओरिजिन पॉइंट के बीच का डिफरेंस निकालना है, और वो भी सिर्फ ऑर्डिनेट पॉइंट का निकालना है। तो क्या होगा, minus two minus zero, finally क्या आएगा, माइनस टू आएगा। डिफरेंस निकालना है तो इन दोनों का डिफरेंस क्या होगा, ओरिजिन पॉइंट का कोऑर्डिनेट जीरो जीरो होता है और इसके अबेसिस का कितना है, माइनस टू है, सॉरी ऑर्डिनेट कितना है इसका, माइनस टू है, माइनस टू और जीरो का डिफरेंस माइनस टू होगा, इसका फर्स्ट ऑप्शन आएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, the supplementary angle of the supplementary angle supplement the supplementary of an angle is three times of the complementary angle. Supplementary angle कैसे निकलता है, 180 माइनस थीटा, वो क्या होगा, कॉम्प्लीमेंट्री एंगल, कॉम्प्लीमेंट्री एंगल निकलता है 90 माइनस थीटा के थ्री टाइम्स के इक्वल है। क्लियर है, थ्री टाइम्स के इक्वल है। ये बोलेगा if the supplement of an angle is three times of complement angle, ठीक है, देन एंगल, एंगल थीटा निकालना है, तो किसी भी एंगल का सप्लीमेंट्री एंगल निकालना है तो 180 माइनस थीटा होता है और कॉम्प्लीमेंट 90 माइनस थीटा होता है। ठीक है, तो इसको सोल्व कर लो, 180 minus theta equal to 270 minus three theta, ये इधर आके प्लस का हो गया तो टू थीटा बच गया, और ये ये इधर आके three theta minus theta two theta, और ये इधर जाके 90 बच जाएगा, तो थीटा कितना आ गया, 45 आ गया, फोर्थ ऑप्शन आएगा। क्लियर है। नेक्स्ट देखें, in the given figure A B D और ए सी डी का रेशियो निकालना है। ए बी डी ये वाला एंगल और ये वाला एंगल का रेशियो निकालना है, ए सी डी। अब इसमें एक चीज ध्यान रखना, ये दोनों साइड इक्वल है तो इसके सामने वाला एंगल, ये एंगल और ये एंगल इक्वल होगा, और ये दोनों साइड एंगल है तो ये पूरा एंगल ये पूरा एंगल के इक्वल होगा। बात समझ में आ रही है? ये आधा एंगल ये आधा एंगल के इक्वल होगा, और ये ये वाला एंगल ये वाला एंगल के इक्वल होगा, और ये पूरा एंगल इस पूरे एंगल के इक्वल होगा। तो दोनों का, ये दोनों एंगल भी फिर क्या होंगे, इक्वल होंगे कि नहीं होंगे?
ये दोनों एंगल भी इक्वल होंगे और इन दोनों का रेशियो क्या होगा, वन रेशियो वन होगा। भाई ये पूरा एंगल इस पूरे एंगल के इक्वल है क्योंकि इनके, इनके अपोजिट साइड इक्वल है, और ये आधा एंगल और ये आधा एंगल भी इक्वल है क्योंकि इनके भी अपोजिट साइड इक्वल है। तो इन दोनों एंगल्स का डिफरेंस ये होगा और इन दोनों एंगल्स का डिफरेंस ये होगा, ये भी इक्वल होगा। क्लियर है? तो इसका ऑप्शन होगा फर्स्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन है अपना, in the figure P S is a bisector of angle Q P R and P T is perpendicular to Q R. ये पी एस लाइन है, ये क्या है, इस एंगल का बाइसेक्टर है, मतलब दो इक्वल, दो ब-, दो बराबर कोण में समद्विभाजित करता है। तो इनमें से कौन सा रिलेशन होगा? तो आपको दे रखा है क्यू पी एस, आपको दे रखा है एंगल क्यू पी एस इक्वल है किसके, angle R P S, R P S के इक्वल है। ठीक है, अब इस क्यू पी एस को एंगल को लिखेंगे हम, क्यू पी एस एंगल को लिखेंगे Q P T plus T P S, इसको लिखेंगे Q P T plus angle T P S, इसको ऐसे लिखेंगे। और इसको लिखेंगे आर पी एस को लिखेंगे R P T minus T P S, बात समझ में आ रही है? इसको लिखेंगे R P T minus T P S, मतलब इस पूरे एंगल में से ये वाला एंगल माइनस कर देंगे तो ये वाला एंगल बच जाएगा। क्लियर है? Clear clear. अब ये टी पी एस इधर आके पॉजिटिव हो गया तो हो जाएगा टू टाइम्स, ये डबल हो जाएगा, दोनों ये टू टाइम्स हो जाएगा, two times of T P S equal to होगा R P T minus Q P T. अब R P T, R P T ये वाला एंगल देखना, आर पी टी ये वाला एंगल ये 90 का है और ये एंगल आपको दे रखा है, तो ये इन तीनों एंगल्स का सम कितना होगा, 180 होगा। तो ये वाला एंगल किसके इक्वल होगा, 90 माइनस are के इक्वल होगा कि नहीं होगा, 90 माइनस are, क्योंकि देखो इन तीनों एंगल का सम 180 होगा तो एक 90 माइनस कर दिया तो ये वाला एंगल किसके इक्वल होगा, 90 माइनस are के इक्वल होगा। तो ये होगा two into T P S equal to होगा 90 minus angle R minus Q P T, Q P T कहाँ होगा, ये रहा Q P T, Q P T ये वाला एंगल, ये क्या होगा 90 माइनस ये वाला एंगल 90 का है, यहाँ पे 90 माइनस क्यू के इक्वल होगा, ये होगा 90 माइनस क्यू के इक्वल होगा, ये होगा 90 माइनस एंगल क्यू, 90 से 90 कैंसिल हो गया। अब ये एंगल क्यू पॉजिटिव हो गया और ये एंगल ये नेगेटिव हो गया, तो हो गया two T P S equal to होगा angle Q minus angle R. तो इसका आपका आंसर आ गया और ये वन बाई टू नीचे आएगा तो आपका फर्स्ट आंसर आ गया। क्लियर है? क्लियर? आसान सा क्वेश्चन है, आसान सा कॉन्सेप्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन करें।
हाँ, स्टेटमेंट नेक्स्ट क्वेश्चन करें। Statement ABCD in the column A have to be match the statement PQRS in the column second. ABCD और इसके कॉलम को मैच करना है। एम और वाई एंगल होंगे, ये एम एंगल है और ये वाई एंगल है, तो ये कौन से एंगल हो गए? एक्सटीरियर हो गए, अल्टरनेटिव एक्सटीरियर एंगल। इस मतलब ए का पी के साथ होगा, ए का ये है फर्स्ट, ये ए के साथ होगा, और A and D angle, A and D के इंटीरियर एंगल होगा, ये होगा आपका बी का, A and D interior angle होंगे, ठीक है। ए का क्यू के साथ होगा, बी का पी के साथ होगा, और तीसरा क्या है? D and U, D and U, D and U होंगे corresponding angle, D and U होंगे कॉरस्पॉन्डिंग एंगल। ये पहले लाइन से अगर शो हो तो ये कॉरस्पॉन्डिंग एंगल होंगे, तो इसका सी हो गया। और U and G, U and G कौन सा एंगल होगा? Vertical opposite angle, vertical opposite angle, ये होगा डी के साथ, सॉरी ये तो कॉरस्पॉन्डिंग एंगल होगा, डी एंड you तो होगा कॉरस्पॉन्डिंग एंगल, ये तो होगा सी के साथ और ये होगा डी के साथ। अब आप मैच कर लो, ए का क्यू के साथ, ए का क्यू के साथ, बी का पी के साथ, बी का पी के साथ, सी का एस के साथ और डी का आर के साथ, तो आपका फर्स्ट ऑप्शन मैच कर रहा है। ये और ये तो क्या हो गए? एक्सटीरियर एंगल हो गए, ये कॉरस्पॉन्डिंग एंगल हो गए, और ये वर्टिकल अपोजिट एंगल हो गए, और कौन सा है? जी वर्टिकल अपोजिट एंगल हो गए, corresponding angle, exterior interior angle हो गए। कौन से हो गए इंटीरियर एंगल? बी में कौन सा है? ए एंड डी, ए और डी इंटीरियर एंगल हो गए। क्लियर है? तो आपको सिर्फ ये एंगल्स के बारे में पहचानना है और इनका आंसर देना है कौन सा एंगल कौन सा होगा। क्लियर? नेक्स्ट क्वेश्चन करें। The cost of turfing of triangle field is the rate of इतने metre 45 rupees per 100 meter square is 900. The height is double of the base of the triangle at 5 times of height. तो हाइट क्या होगी? मतलब एक ट्रायंगल में ये घास लगाने की पैंतालीस रुपये सौ मीटर स्क्वायर के पैंतालीस रुपये लगते हैं, तो नौ सौ रुपये लगता है। और इसमें बोला गया कि आधार का दुगना, आधार का दुगना ऊंचाई के पांच गुने के बराबर है, आधार का दुगना ऊंचाई के पांच गुने के बराबर है, ये बोला हुआ है। और इसमें बोला हुआ कि एरिया, एरिया होता है त्रिभुज का one by two base into height, base into height. अब इसका कॉस्ट निकालना है तो पैंतालीस रुपये किसके लगते हैं? सौ रुपये के लगते हैं, सौ मीटर स्क्वायर के लगता है। तो टोटल कॉस्ट कितने निकलेगी? पैंतालीस अपॉन हंड्रेड, और ये कॉस्ट किसके इक्वल होगी? नाइन हंड्रेड की।
नाइन हंड्रेड के इक्वल होगी। नाइन हंड्रेड रुपीज़ कॉस्ट दे रखी है। तो ये होगा एरिया, एरिया और उसका रेट से मल्टीप्लाई करने पर टोटल कॉस्ट आ गई, टोटल कॉस्ट आ गई। क्लियर है। अब इसको सोल्व करते हैं और ये वाला कॉन्सेप्ट यूज करते हैं। तो इससे कैंसिल हो गया टू टाइम्स, ये ट्वेंटी हो गया, और बी की जगह हम रख देते हैं, आपको हाइट निकालनी है तो बी इक्वल टू क्या होगा, five H upon two. B की होगा फाइव एच अपॉन टू रख दो, तो वन अपॉन हंड्रेड, ये वन बाई टू, और बी की जगह रख दो फाइव एच अपॉन टू और इंटू एच और इक्वल टू हो गया ट्वेंटी। आपका एच की वैल्यू निकाली, एच स्क्वायर हो गया, ये फाइव और ये भी कट गया फोर, तो एच स्क्वायर इक्वल टू होगा फोर, ये हो गया हंड्रेड और ये हो गया टू इंटू टू। तो एच क्या होगा, फोर का रूट कितना होगा टू, इसका रूट कितना होगा टेन, और दो बार टू है तो इसका रूट कितना होगा टू, तो कितने हो गए फोर्टी, फोर्टी मीटर हाइट होगी। क्लियर है? क्लियर। ऐसे रूट ले लो, इनको कैलकुलेशन करने की जरूरत नहीं है, हम इसका डायरेक्टली स्क्वायर रूट ले लो, इनको मल्टीप्लाई करोगे फिर बाद में स्क्वायर रूट ले लो, ऐसे डायरेक्टली स्क्वायर रूट हो जाएगा। तो इसका आंसर होगा फोर्टी। ये आपका टोटल कॉस्ट निकालने का होगा फोर्टी फाइव रुपीज़ दे रहेगा पर हंड्रेड मीटर स्क्वायर के। क्लियर है। नेक्स्ट है volume of the cone, volume of the cone of volume of two cone are in the ratio, volume one upon three pi r square h. Volume क्या होता है, कोन का वॉल्यूम होता है one upon three pi r square h upon one upon three pi r square h. ये एक का एच वन आर वन ले लो, एक का are to H two ले लो। वो वॉल्यूम क्या है, वन रेशियो फोर है। वन अपॉन थ्री पाई एच से one upon three pi h, one upon pi by three से पाई बाई थ्री कैंसिल हो गया। और डायमीटर किस रेशियो में, डायमीटर है, डायमीटर रेशियो है D one upon D two, उसका है फोर अपॉन फाइव। तो डायमीटर जिस रेशियो में उसी रेशियो में रेडियस होती है, क्योंकि ये क्या हो जाएगा टू आर वन और ये क्या हो जाएगा two R two equal to क्या होगा फोर अपॉन फाइव, ये कैंसिल हो गया। तो R one upon R two भी क्या रहेगा फोर अपॉन फाइव होगा। जो रेशियो डायमीटर का होगा वही रेशियो क्या होगा रेडियस का होगा। क्लियर है। Then ratio of their height, height का रेशियो पूछ रहा है, तो R one upon R two की जगह ये रख दो आप, तो ये बन गया R one upon R two का whole square into H one upon H two equal to है वन बाई फोर। तो R one upon R two की जगह ये रख दो फोर अपॉन फाइव का whole square H one upon H two equal to one by four. ये क्रॉस मल्टीप्लाई होगा ट्वेंटी फाइव अपॉन ये नीचे आएगा, तो H one upon H two कितना आएगा, ये हो जाएगा वन बाई फोर, ये हो जाएगा ट्वेंटी फाइव अपॉन सिक्सटीन, तो सिक्सटी फोर हो गया, ट्वेंटी फाइव रेशियो सिक्सटी फोर, ये आपका आंसर आ गया। क्लियर है? क्लियर है। वॉल्यूम का रेशियो था और ये, ये रिलेशन देगा, इसको यूज कर लिया आप। क्लियर। नेक्स्ट क्वेश्चन करें।
The radii of two sphere are in the ratio, sphere की दो रेडियस का रेशियो दे रखा है। Radii of two sphere, radius का ratio R one upon R two equal to है two upon five. The ratio of their volume, volume का रेशियो क्या होगा? वॉल्यूम का रेशियो, स्फीयर का वॉल्यूम होता है four upon three pi r cube, four upon three pi r cube upon दो, दो स्फीयर है four upon three pi r two cube, four upon three pi upon से ये कैंसिल हो गया, R one upon R two की वैल्यू यहाँ दे ही रखी है तो इसकी वैल्यू यहाँ सब्स्टिट्यूट कर दो, तो क्या होगा टू अपॉन फाइव का होल क्यूब। वॉल्यूम का रेशियो होगा तो होगा एट अपॉन फाइव का होगा one twenty five, eight upon one twenty five आपका आंसर हो गया। क्लियर है? फाइव का क्यूब हो गया eight upon one twenty five. Clear? तो एकदम आसान सा क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन करें, the mean of the following distribution, इसका मीन निकालना है। मीन का फॉर्मूला होता है X bar equal to sigma F I into X I upon sigma F I, ये होता है। तो मीन निकालेंगे तो पहले एफ आई एक्स आई करेंगे तो कितना आएगा ट्वेंटी, ये होगा सिक्सटी, ये होगा नाइन्टी, ये होगा सेवेंटी और पंद्रह हाँ एक सौ बीस, वन ट्वेंटी। क्लियर है? वन ट्वेंटी। तो ये जीरो नाइन अठारह बीस है छब्बीस दो तीन थ्री सिक्सटी, इसकी वैल्यू तो हो गई थ्री सिक्सटी अपॉन नीचे होगा बीस बीस चालीस फोर्टी, ये जीरो जीरो कैंसिल हो गया नाइन, इसका मीन आएगा नाइन, इसका मीन कितना आएगा नाइन आएगा। एकदम आसान है। F I X I upon sigma F I, F I क्या होगा इनका सम होगा, और इनका सम कितना आ रहा है फोर्टी आ रहा है, इन, इनका सम फोर्टी आ रहा है, और एफ आई एक्स आई क्या होगा इनको मल्टीप्लाई करके ऐड करना है। क्लियर है? तो इसका मीन क्या होगा नाइन होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, mean of the following distribution is nine point two, find the value of P. अगर इसका मीन, इसका माध्य नौ है, नौ पॉइंट दो है तो मीन निकालना, तो फॉर्मूला वही लगाएंगे, क्या लगाएंगे, मीन इक्वल टू होता है sigma F I X I upon sigma F I, और मीन आपको दे रखा है तो वही होगा, इन दोनों का प्रोडक्ट होगा ट्वेंटी, ये होगा थर्टी सिक्स, ये होगा ट्वेंटी एट, ये होगा टेन पी प्लस फोर्टी और ये होगा नाइन्टी सिक्स और चौरासी एट्टी फोर। इनका सम कितना आ रहा है, इनका सम आएगा, आप कैलकुलेट करोगे तो three zero four, three zero four plus ten P, तो ये वैल्यू रख दो, यह है नाइन पॉइंट टू, ये होगा three zero four plus ten P upon frequency का सम होगा, फ्रीक्वेंसी का सम निकालोगे इनका, ये फ्रीक्वेंसी का सम निकालोगे, इनका सम आ रहा है आपके फोर्टी, तो ये यहाँ रखो फोर्टी, तो क्रॉस मल्टीप्लाई करना है और ये इसको क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो आ जाएगा three sixty eight equal to three zero four plus ten P, three zero four तो आ जाएगा three sixty, sorry sixty four आएगा, sixty four equal to ten P और पी इक्वल टू होगा सिक्स पॉइंट फोर, तो आपका आंसर होगा फोर। क्लियर है? आसान सा क्वेश्चन है, आसान सा कॉन्सेप्ट है। नेक्स्ट है ए डाइस is throw, एक डाइस को फेंकते हैं गेटिंग प्राइम नंबर, प्राइम एक डाइस को फेंकते हैं तो टोटल आउटकम कितने होते हैं, सिक्स होते हैं, और प्राइम नंबर होता है टू, थ्री और फाइव, तो प्रोबेबिलिटी होगी three by six, one by two, probability होगी वन बाई टू होगी। क्लियर है? One by two. Next question करें, perimeter of one face of a cube is twenty centimetre, एक क्यूब के वन फेस का पेरीमीटर है twenty centimetre, perimeter of one face of cube is twenty centimetre, इसका मतलब वन फेस के ये होगा four A, four A equal to कितना होगा ट्वेंटी, ए की वैल्यू कितनी आ गई फाइव आ गई। क्यूब का वन फेस होता है उसकी चारों साइड ए ए होगी तो फोर ए हो गया, फोर ए। अब वॉल्यूम बताना है, वॉल्यूम क्या होगा, ए क्यूब होता है, तो हो गया फाइव का क्यूब, फाइव का क्यूब कितना होगा वन ट्वेंटी फाइव, तो वॉल्यूम होगा वन ट्वेंटी फाइव। क्लियर है? वॉल्यूम होगा one twenty five centimetre. Clear? Next question करें, X square plus Y square plus X Y की वैल्यू बतानी है, तो एक्स और वाई की वैल्यू गिवन है तो इसका स्क्वायर करते हैं, हम निकालते हैं X square plus Y square plus X Y, X Y को बाद में करेंगे क्योंकि इनका प्रोडक्ट तो वन आ रहा है, ठीक है। तो इसका स्क्वायर होगा root three minus root two upon root three plus root two का होल स्क्वायर और plus root three plus root two upon root three minus root two का होल स्क्वायर, और इनका प्रोडक्ट तो वन आ ही रहा है, दोनों का प्रोडक्ट एक्स इंटू वाई की वैल्यू वन होगी। क्लियर है? इसका होल स्क्वायर होगा A square plus B square और माइनस टू ए बी, ये हो जाएगा टू रूट सिक्स, नीचे होगा A square plus B square plus two A B. Clear है? और इसका स्क्वायर होगा A square plus B square plus two A B, और ये होगा A square plus B square minus two A B और ये प्लस वन, तो ये हो गया five minus two root six और ये हो गया five plus two root six plus ये होगा five plus two root six ये हो गया five minus two root six और ये प्लस वन। एलसीएम ले लो, five plus two root six, ये इन दोनों में एलसीएम ले लो, इन दोनों में एलसीएम ले लो, five plus two root six और ये आ गया five minus two root six LCM आ गया। तो ये इससे मल्टीप्लाई होगा, ये इससे मल्टीप्लाई होगा, क्रॉस मल्टीप्लाई होगा, तो क्या हो गया five minus two root six का होल स्क्वायर और ये हो गया five plus two root six का होल स्क्वायर और ये प्लस का वन, तो हो गया ट्वेंटी फाइव प्लस इसका होगा सिक्स और फोर, ट्वेंटी फोर, इसका रूट सिक्स का तो स्क्वायर होगा सिक्स और इसका होगा फोर, तो ट्वेंटी फोर और मल्टीप्लाई का डबल टेन और ट्वेंटी माइनस का ट्वेंटी रूट सिक्स प्लस इसका स्क्वायर होगा वही twenty five plus twenty four और प्लस का ट्वेंटी रूट सिक्स, नीचे प्लस भी माइनस भी लगेगा तो होगा twenty five minus twenty four और ये प्लस वन, ये कैंसिल हो गया, पच्चीस पच्चीस पचास और सौ नाइन्टी एट, ये हो गया ninety eight upon one plus one ninety nine, तो इसका इसका आपको आंसर आएगा नाइन्टी नाइन। क्लियर है? तो फर्स्ट आंसर आपका हो गया। सिंपल सी कैलकुलेशन है, थोड़ा सा इसको स्मार्ट तरीके से सॉल्व करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसका नाइन्टी नाइन टर्म्स तक का इसके वो बताना है, एक्सपेंड बताना है, इसका वैल्यू क्या होगा, इसका मान कितना होगा। तो 99 टर्म्स है तो मैं एक को सोल्व करता हूँ, वन अपॉन ये है रूट टू प्लस वन, इसका रेशनलाइज करना पड़ेगा, रूट टू माइनस वन और रूट टू माइनस वन, तो रेशनलाइज करेंगे, ऊपर तो हो गया रूट टू माइनस वन और नीचे हो गया A square minus B square यानी टू माइनस वन, तो नीचे क्या आएगा वन आएगा, तो इसका कैलकुलेशन आएगा रूट टू माइनस वन आएगा, ऐसे इसका आएगा root three minus root two आएगा, ऐसे इसका आएगा root four minus root three आएगा, ये आएगा ना, मतलब बीच में माइनस आ जाएगा और ये ऊपर हो जाएगा रेशनलाइज करने पर। अब ये देखो, और हंड्रेड वाला जो नाइन्टी नाइन वाला टर्म होगा उसमें होगा root hundred minus root ninety nine आएगा, क्लियर, और ये रूट हो गया पूरे के, क्लियर है। इसका expand root two minus one होगा, इसका root three minus root two होगा, इसका root four minus root three होगा। और देखो हंड्रेड जो नाइन्टी नाइन का टर्म होगा, जैसे ये फर्स्ट टर्म में टू आ रहा है, सेकंड में थ्री आ रहा है, तो नाइन्टी नाइन में हंड्रेड और नाइन्टी नाइन दोनों आएंगे, ठीक है। अब देखो ये रूट टू से रूट टू कैंसिल हो गया, रूट थ्री से रूट थ्री कैंसिल हो गया, ये रूट फोर भी कैंसिल हो जाएगा, और ये रूट नाइन्टी नाइन इससे पहले वाले में कैंसिल हो जाएगा, ये रूट फोर तो बचेगा क्या, सिर्फ ये बच रहा है, एक तो रूट हंड्रेड माइनस वन बच रहा है, ठीक है। रूट हंड्रेड टेन होगा, ten minus one, ten minus one कितना होगा रूट नाइन, रूट नाइन की वैल्यू कितनी होती है थ्री, तो आपका ऑप्शन आ गया थर्ड, क्लियर है, थर्ड ऑप्शन आ गया। आसान सा क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन करें, ट्वेल्व है, ट्वेल्व है, इसको लिखेंगे फोर इंटू थ्री, इसका डायरेक्टली आंसर दे सकते हैं, इसको लिख दो आप twelve plus twelve plus twelve, इसको आप एक्स सपोज कर लो। अब इसका एक बार आप स्क्वायर कर दो, एक बार आप स्क्वायर कर दो, तो स्क्वायर करोगे तो ट्वेल्व प्लस ये हो जाएगा, ये हो जाएगा ट्वेल्व प्लस और फिर ये वापस आ जाएगा ऐसे ट्वेल्व है प्लस ट्वेल्व है प्लस ऐसे आता रहेगा ये ट्वेल्व है डॉट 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 और ये हो जाएगा एक्स स्क्वायर। अब इसको वापस आप एक्स बोल दो, इसको आप वापस एक्स बोल दो, तो twelve plus x equal to x square. Clear है? Twelve plus x equal to x square. इधर आ गया x square minus x minus twelve equal to zero. Four और थ्री इसके फैक्टर होंगे, एक्स स्क्वायर माइनस का फोर एक्स और प्लस का थ्री एक्स माइनस का ट्वेल्व इक्वल टू जीरो। दो दो के पेयर बनाएंगे, एक्स कॉमन आ गया एक्स माइनस फोर और प्लस का थ्री कॉमन आ गया x minus four equal to zero. ये हो गया एक्स माइनस फोर और x plus three equal to zero. X की वैल्यू क्या आएगी, फोर और माइनस थ्री, तो आपका आंसर होगा ओनली फोर, क्योंकि रूट है, रूट नेगेटिव वैल्यू नहीं देगा, रूट नेगेटिव वैल्यू नहीं देगा तो पॉजिटिव वैल्यू देगा। मतलब आपको क्या करना है, इसका एक बार स्क्वायर करना है, एक बार स्क्वायर करने पर ये ऐसा बन जाएगा। अब जो ये इनफाइनाइट तक, तो इनफाइनाइट में से एक कम करेंगे तो भी एक इनफाइनाइट ही रहेगा। इसको मैंने वापस एक्स बोल दिया तो ये एक्स बन गया, तो ये इक्वेशन बन गई। इक्वेशन को सोल्व करके आपका आंसर आ गया, तो इसका आंसर होगा फर्स्ट, फर्स्ट आंसर होगा। क्लियर है? तो इस तरीके से ये DTSE के आपके सॉल्यूशन कंप्लीट हुए हैं। क्लियर? तो इनको आप देखना, आंसर कंफर्म करना। Okay, thank you.